Good morning, good morning, good morning. क्या हालचाल, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल पे। और हम लोग आज बहुत ही यूनिक वे से Human Physiology करने वाले हैं। जितने भी पॉसिबल questions हैं, जितने भी पॉसिबल क्वेश्चन हैं, जितने भी मैच द फॉलोइंग questions हैं, वो हम आज करने वाले हैं इस सेशन में। तो इसे ये सेशन बहुत ही कमाल का होने वाला है। फटाफट से पहला रूल ये है कि इस video को लाइक कर दो। This is the first rule कि इस video को लाइक कर देना है, क्योंकि आज का सेशन बहुत खास होने वाला है। और मेरा दावा है कि आप मतलब इस सेशन को कंप्लीट करने के बाद जितने भी क्वेश्चन Human Physiology से मैच द फॉलोइंग से होंगे वो आप 101% कंप्लीट कर पाएंगे। तो जो क्वेश्चन इस साल NEET 2023 में मैच द फॉलोइंग से आएगा वो इसी सेशन से आएगा, ये मेरा दावा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं जल्दी से। और मेरा प्रारंभ बैच आ रहा है 20 तारीख को, ये थोड़ा सा पुराना स्लाइड है बट इससे काम चला सकते हैं। मेरा प्रारंभ बैच आ रहा है जो अप्रैल 30 से आ रहा है, अप्रैल अप्रैल सॉरी सॉरी अप्रैल 30 से नहीं, आ, ये आ, अभी मार्च में आ रहा है, ठीक है, आ, मार्च में आ रहा है। ये जस्ट जस्ट वेट, हेलो, हाँ जी बताइए। तो ये बैच आ रहा है, कोड में Dr. SK Singh लगा दीजिएगा और आप मेरे से इनरोल हो जाएंगे, ठीक है। बढ़िया बैच है और रैंक स्कोर बूस्टर चल ही रहा है, बेहतर चल ही रहा है। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, कौन कौन आया हुआ है एक बार देख लें, अटेंडेंस लगा लें। मनीषा, अवनीत, किरण, उत्कर्ष, अंजलि, राजकुमारी। फटाफट से सेशन को लाइक कर दो यार, हम्म लाइक करो, लाइक करो। डाइजेशन से क्वेश्चन करेंगे अभी। Neha, Sapna, Manisha, Mohammad Azhar, good morning, good morning Manohar, Priyanshu, Krishna, good morning, good morning everyone, good morning. चलिए पहला क्वेश्चन शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो ड्यूडेनम, ड्यूडेनम है, ठीक है, एपिग्लॉटिस है, ग्लॉटिस है, सीकम है। तो इस टाइप के questions कैसे questions करते हैं उसका उसका रूल समझ लीजिए। जो आपको अच्छे तरीके से आता है उसको सबसे पहले करिए। मुझे सबसे अच्छे तरीके से सीकम आता है, I don't know आपको क्या आता है। तो सीकम जो होता है वो क्या होता है कि जो स्मॉल इंटेस्टीन होता है, स्मॉल इंटेस्टीन होता है, जो स्मॉल इंटेस्टीन का कंटेंट लार्ज इंटेस्टीन में जाता है, लार्ज इंटेस्टीन में जाता है, जाता है कि नहीं जाता है?
है ना। और वो कहाँ पे स्टोर होता है? सबसे पहला पॉइंट आता है सीकम, सीकम में स्टोर होता है। तो caecum is the first part of the large intestine. All the undigested content of a small intestine drain inside the cecum, right? तो अब सीकम इतना मुझे आता है, तो स्मॉल ब्लाइंड सैक हो सकता है answer, yes, small blind sac हो सकता है आंसर, यस, हो सकता है कि नहीं हो सकता है। यानी डी का, यानी डी का, यानी डी का क्या होगा? डी का सेकंड होगा, डी का सेकंड होगा, डी का सेकंड होगा। अगर डी का सेकंड होगा तो मुझे कोई भी ऑप्शन जरूरत है देखने का नहीं है। यही ट्रिक है मैच द फॉलोइंग का। आपको हर, हर एक ऑप्शन को नहीं देखना है, हर एक चीजों को नहीं देखना है। अब हर एक चीज को मिलाएंगे तो फायदा नहीं है उसका। तो अपना टाइम को सेव करना है और यही समय फिजिक्स और केमिस्ट्री में लगाना है, क्योंकि फिजिक्स में न्यूमेरिकल होते हैं, आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, समय चाहिए। तो मैंने डायरेक्ट सीकम देखा, इसमें देखा दो, और कोई ऑप्शन मुझे मैच नहीं किया, तो यही आंसर होगा और कोई आंसर हो नहीं सकता है। This is the approach, this is the right approach. आगे हम सीखेंगे क्वेश्चन के माध्यम से कि और कैसे कैसे बेहतर ऑप्शन निकल सकते हैं, ठीक है जी। तो यही सेम क्वेश्चन है। नेक्स्ट है neck cell, peptic cells, parietal cell. मुझे बहुत ही अच्छे तरीके से पराइटल सेल आता है, ऑक्सेंटिक सेल आता है, क्योंकि वो एच सी एल सिक्रीट करता है। पराइटल सेल आपको पता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, parietal cell secrete what, what H C L और Castle intrinsic factor, Castle intrinsic factor भी सिक्रीट करता है, करता है कि नहीं करता है, ठीक है। सी I F का क्या रोल होता है बताओ एवरीवन, सी I F का क्या रोल होता है बताओ, Zeba, Kiran, Asmita. C I F, Castle intrinsic factor is important for the absorb what, absorb calcium, sorry absorb vitamin B twelve, vitamin B twelve को एब्जॉर्ब करने में मदद करेगा, ठीक है। तो ये सी का पहला होगा, सी का पहला, अब देखिए सी का पहला और सी का पहला, तो हमें इसको एलिमिनेट कर दिया हमने, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब ए और बी यही में से आंसर होगा। अब आपको क्या करना है, क्वेश्चन देखना नहीं है, अब आपको ऑप्शन देखना है। ए में सेकंड है यहाँ पे और ए में थर्ड है, बी में थर्ड है, तो कोई एक चीज कर लो, ठीक है, कोई एक चीज कर लो। तो मुझे पेप्टिक सेल आता है, चीफ सेल आता है, मुझे पेप्टिक सेल आता है, चीफ सेल आता है, और पेप्टिक सेल और चीफ सेल क्या करता है बेटा, पेप्टिक सेल और चीफ सेल क्या करता है, पेप्सिनोजन सिक्रीट करता है। तो बी का तीसरा होगा, बी का तीसरा होगा, बी का जैसे ही तीसरा होगा, बी का जैसे ही तीसरा होगा, बी का जैसे ही तीसरा होगा, तो आंसर पहला हो जाएगा, आंसर पहला हो जाएगा, ठीक है जी। सबको समझ में आया? This is approach, this is approach. चलिए, crypt of Lieberkuhn, Glisson's capsule, islet of Langerhans, Brunner's gland. मुझे ये चारों ऑप्शन आते हैं, बट चारों में से बेहतरीन जो होता है ग्लीसन कैप्सूल आता है। मुझे आता है कि ग्लीसन कैप्सूल लिवर के चारों तरफ कवरिंग करता है। ये लिवर है तो लिवर के चारों तरफ जो कवरिंग करता है भाई साहब, लिवर के चारों तरफ जो कवरिंग करता है उसे क्या कहते हैं? ग्लीसन्स कैप्सूल कहते हैं। तो Glisson capsule is important for the covering the liver, यानी बी का चौथा होगा, 101% बी का चौथा होगा। यहाँ देखिए बी का चौथा है, यहाँ पे बी का चौथा है, तो ये दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। आपने ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया, ठीक है जी। ऑप्शन को जैसे एलिमिनेट किया तो आप अभी ऑप्शन ही देखना है, क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पढ़ना है। तो क्वेश्चन में देखेंगे तो सी पहला है, सी पहला है, तो सी को पढ़ने का कोई फायदा नहीं है, सी से हमारा आंसर नहीं बनेगा। तो या तो ए करिए या डी करिए, ए पढ़िए या डी करिए, समझ में आई बात। तो इनमें से मुझे ब्रूनर्स ग्लैंड आता है, ब्रूनर्स ग्लैंड आता है, और ब्रूनर्स ग्लैंड बहुत फेमस भी है, आप सबको पता ही होगा, ब्रूनर्स ग्लैंड सो फेमस, ठीक है। तो ब्रूनर्स ग्लैंड क्या होता है? ड्यूडेनम में होता है, ठीक है, ड्यूडेनम में होता है। तो answer will be this one, C, ठीक है। Kabir, Sharda, Tania, Raj, soil, very good. Brunner gland present in the duodenum, sub mucosa of the duodenum, ठीक है। म्यूकोसा, विलाई, सब म्यूकोसा और क्रिप्ट ऑफ लुबरकन, ठीक है। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? फिफ्थ का आंसर जल्दी से बताइएगा। फिफ्थ का आंसर म्यूकोसा के अंदर क्या होगा भाई साहब? म्यूकोसा के अंदर विलाई और रुगे आते हैं, ठीक है। और basically mucosa is present in stomach and rugae, rugae होते हैं, मतलब स्टमक को जब आप देखेंगे, स्टमक को आप देखेंगे तो ऐसे घुरचीले चीज होंगे। स्टमक में ना घुरचीला रहता है, उसे हम रूगे कहते हैं। रूगे का मेन काम क्या होता है? वो भी एरिया को बढ़ाता है, ठीक है, और ये कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर होता है। और रूगे कहाँ होते हैं कोई बता सकता है? रूगे तो स्टमक में होता ही होता है, और रूगे कहाँ होता है? Where the rugae are present? Yes, the rugae is also present in vagina, also present in vagina, rugae is also present in vagina. तो A should be third, A should be third, और जैसे ही थर्ड हुआ the answer will be C, the answer will be C. Cool wife, very good. Tania, mission, very good. तो रूगे जहां पे आ जाए तो आंसर विल बी थर्ड। चलिए, इनडाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया और वॉमिटिंग, ये डिजीज वाले सेक्शन में मैंने पढ़ाया था आपको, सारे डिजीज पढ़ाए थे। तो बताइएगा ज़्यादा, बताइएगा क्या क्या आंसर होगा, ठीक है। तो इसमें से आपको कॉन्स्टिपेशन सबसे अच्छे तरीके से आता होगा। कॉन्स्टिपेशन में क्या होता है कि फीकल मैटर टाइट हो जाता है, ठीक है, बहुत सॉलिड हो जाता है और जल्दी से बाहर नहीं निकलता है, है ना, जल्दी से बाहर नहीं निकलता है। तो कॉन्स्टिपेशन में क्या होगा? हम्म, द फीसेस आर रिटेन, यहाँ देखिए लिखा है the faeces are retain within the rectum and bowel movement occur irregularly, यानी बी का क्या होगा भाई साहब? थर्ड होगा, बी का थर्ड। जैसे बी का थर्ड हुआ तो ये भी बी का थर्ड है, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब हमें ऑप्शन देखना है, ए से काम चल जाएगा, सी से भी काम चल जाएगा और डी से भी काम चल जाएगा, कोई भी एक देख लीजिए। तो चलिए हम डायरिया देख लेते हैं। डायरिया में क्या होता है कि पानी पानी हो जाना, ठीक है, में पानी पानी हो गई, मतलब डायरिया, उसको डायरिया की बीमारी लग गई है। तो food is not properly digested, तो सी का क्या आंसर होगा? सी का फोर्थ, सी का फोर्थ, सी का फोर्थ, सी का फोर्थ नहीं होगा भैया, सी का फोर्थ नहीं होगा भैया। बताओ क्या आंसर होगा? डायरिया में क्या होगा? डायरिया में it reduce the absorption of the food, ठीक है। तो सी का थर्ड, सी का सॉरी सेकंड, सी का सेकंड होगा, तो answer will be D, answer will be D. देखो थोड़ा सा भी गड़बड़ करोगे काम गड़बड़ हो जाएगा, थोड़ा सा भी अगर फ्लक्चुएट हुआ काम गड़बड़ आ जाएगा। तो काम को गड़बड़ नहीं करना है, बिल्कुल ध्यान से करना है। दो ऑप्शन को मैच कर लो, काम आसान हो जाएगा। सीसी के, ठीक है, हार्मोन है, सिक्रेटिन हार्मोन है, जानते ही हो, ड्यूरोक्राइन नहीं जानते होगे, और एंडोक्रेनिन हार्मोन है। अगर नहीं जानते हो तो इसे लिख लीजिएगा, ये कभी-कभी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी पूछ देते हैं जो बच्चों को जल्दी से नहीं आते हैं। तो इवन हम सीसीसी, सीसी के कोलेसिस्टिक काइनेज के बारे में जानते ही हैं, है ना। आई होप कि आप अवेयर होंगे। They stimulate the contraction of the gall bladder, और जिसके अंदर से जो बाइल है वो बाइल बाहर निकलेगा। तो ए का थर्ड बिल्कुल 101% होगा, ए का थर्ड बिल्कुल 101% होगा, या तो ये आंसर होगा या ये आंसर होगा, तो ये एलिमिनेट हो गया, या ए होगा या सी होगा, इतना तो कंफर्म है ही है, ठीक है। अब आपको सिक्रेटिन को भी बारे में पता है, ये NCERT के बुक में भी है सिक्रेटिन। सिक्रेटिन जो होता है ये पेरेंट सेल्स को स्टिमुलेट करता है, नहीं sorry, they secrete the non enzymatical part of pancreatic enzyme, pancreatic enzyme. तो ये फर्स्ट होगा, अगर फर्स्ट हुआ तो answer will be A, answer will be A, ठीक है, आंसर विल बी ए। तो ऐसे आपको अप्रोच रखना है। आपको समझ में आया अप्रोच कैसे रखना है? हाँ हाँ जी, समझ में नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा, ठीक है, समझ में नहीं आ रहा क्या? अप्रोच कैसे रखना है समझ में आया? जेजनम, गॉबलेट सेल, पैराटिड और लूज कनेक्टिव टिश्यू, बताइएगा आंसर। जेजनम के बारे में सब जानते हैं, जेजनम, इलियम, ठीक है, ये पार्ट है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन का, बट यहाँ पे पार्ट से नहीं है क्वेश्चन। पैराटिड ग्लैंड में कौन सा एपिथेलियम होगा, एपिथेलियम से क्वेश्चन पूछा गया, बढ़िया क्वेश्चन है ये। तो जेजनम में क्या होगा, तो jejunum is what, jejunum is what बताइएगा। It is a long and coiled structure, it is long and coiled structure, ठीक है। तो ए का क्या आंसर होगा, दूसरा, ए का जैसा दूसरा हुआ, ए का जैसा दूसरा हुआ तो यही आंसर बना।
यही आंसर बना, बना कि नहीं बना? यही आंसर बना, बना कि नहीं बना? ठीक है, समझ में आ गई बात, समझ में आ गई बात। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Pyrrole, pylorus open into, ileum open into, vermiform appendix, mesothelium. मुझे वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स के बारे में अच्छे से पता है कि वेस्टिजियल होता है और ये, अम, सीकम के जस्ट पास में होता है, सीकम के जस्ट पास में होता है। ठीक है, सीकम के जस्ट पास में होता है। तो this is a narrow tubular cell, ये होगा क्या? हम्म, हम्म, देखते हैं ये होगा कि नहीं होगा। अच्छा, इलियम कहाँ ओपन होता है? सी, इलियम कहाँ ओपन होता है? लार्ज इंटेस्टीन में ओपन होता है। तो बी का दूसरा होगा, बी का दूसरा, तो बी का जैसे दूसरा होगा तो मुझे लगता है कि आंसर सी ही होगा, क्योंकि और नहीं, ये डी भी है, बट, uh, ये जो, uh, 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 pylorus open into, pylorus open into, pylorus open into the small intestine. ठीक है, पाइलोरिक पार्ट क्या होता है? ये स्टमक का पार्ट है, ये देखिए। ठीक है, तो स्टमक का ये वाला जो लास्ट वाला पार्ट है that is called pyloric antrum, pyloric canal. ठीक है, तो pylorus open into the small intestine. Small intestine क्या होता है? इन्वर्टेड सी शेप स्ट्रक्चर होता है। तो ए का क्या होगा? ए का तीसरा होगा, this is open into the small intestine. Clear है बेटा? क्लियर है? Match the column, Glisson capsule, sublingual gland, rugae and crypt of Lieberkuhn. ये चारों से अवेयर हैं आप बहुत अच्छे तरीके से। तो ग्लीसन कैप्सूल लिवर के ऊपर होता है, तो ए का चौथा हो जाएगा। ए का जैसे ही चौथा हुआ यही आंसर हो जाएगा। अब सबलिंगुअल ग्लैंड कहाँ होता है? Below the tongue, lingua, tongue, tongue के नीचे। ठीक है, रूगे कहाँ प्रेजेंट होगा? Irregular fold present inside the stomach, stomach and vagina, stomach and vagina. Crypt of Lieberkuhn between base of villi, they are important for the absorptions. ठीक है, absorptions के लिए जाना जाता है। ठीक है जी, मजा आ रहा है everyone? Avneet, Pinky, Mansi, Mission, Tania, Soil, Kiran, Pinky, great. Cardiac part, caecum, villi, submaxillary part. The cardiac part क्या होता है? स्टमक, ये स्टमक है, तो जहां से इसोफेगस अंदर आता है तो इस वाले हिस्से को हम कार्डिक पार्ट कहते हैं। तो cardiac part is seen in stomach, seen in stomach, this is part of stomach, right. तो ए का तीसरा होगा, ए का तीसरा, ए का तीसरा होते ही यही आंसर हो जाएगा। ग्यारह का सी। प्रतिमा, मनीषा, सोयल, तानिया, फटाफट आंसर बताओ यार, फटाफट आंसर बताओ। और मेरा दावा है कि इससे ज़्यादा कभी क्वेश्चन नहीं आएगा और इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। इस बार मैच द फॉलोइंग से जो भी क्वेश्चन आएंगे इसी से आएंगे, इसी से आएंगे। सब mucosa, mucosa, muscularis layer, mucosa and mesothelium, बताइएगा। बारह नंबर बेटा, बारह नंबर।
बारह नंबर आंसर बताइएगा। तो सब mucosa is the glands are present, तभी तो सब म्यूकोसा है, तो ए का तीसरा, ए का तीसरा, दो एलिमिनेट हो गए, ठीक है। Muscularis layer is present in the circular और लॉन्गिट्यूडनल, सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है, तो यही आंसर होगा D, circular and longitudinal D, ठीक है। Bile secretion, peptic cells, gastric juice, jaundice. Jaundice, jaundice कौन से ऑर्गन की बीमारी होती है भाई साहब? जॉन्डिस कौन से ऑर्गन की बीमारी होती है? Jaundice is concern for the liver, तो the D will be third, the D will be third, D will be third, ये गया, ये गया। अब ए बी सी, सी से कुछ फायदा नहीं होगा क्योंकि ये दोनों मैच है, ए और बी से कर लो। बाइल सिक्रेशन कौन करेगा? हेपेटिक सेल्स करेगा, यानी ए का दूसरा, ए का दूसरा जैसे ही होगा the answer will be B, answer will be B. समझ में आ रहा है? अप्रोच सीखना है, अगर एक बार अप्रोच सीख गए तो आप चुटकी में आंसर करेंगे, फटाक से आंसर हो जाएगा। अगर आपको अप्रोच ही नहीं आएगा तो आप आंसर नहीं कर पाएंगे, ट्रस्ट में आपसे आंसर नहीं हो पाएगा। तो अप्रोच सीखना है, ठीक है। Ptyalin, peptic cells, S T P A, S T P and nucleases, बताइए। अब देखिए न्यूक्लिएजेस हमको आता है और आपको भी न्यूक्लिएजेस आता होगा जो डीएनए का पार्ट है, है ना। तो डीएनए का पार्ट कौन सा है? न्यूक्लिएजेस है। डी का तीसरा हंड्रेड परसेंट, डी का तीसरा हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट इसका आंसर भी। देखो ये ऐसा बच्चे कहते हैं कि अरे ये तो मैच द फॉलोइंग चार चार ऑप्शन है, चार चार क्वेश्चन है। क्वेश्चन एक ही है, उतना ही समय देना है। अगर आप इसमें ज़्यादा समय दे देंगे तो फिजिक्स केमिस्ट्री में आपको ज़्यादा समय नहीं मिल पाएगा, आपको समझ पा रहे हो आप। तो इसको क्वेश्चन एक ही कंसिडर करना है और उसी हिसाब से इसको टाइम देना है। तो आपको पहले से आपको पता होना चाहिए ना कि कैसे इसको आंसर देना है, तभी तो आंसर कर पाओगे। Saliva, gastric juice, pancreatic juice, intestinal juice. मुझे सलाइवा आता है, सलाइवा को हम और क्या कहते हैं? टाइलिन भी कहते हैं, सलेवरी अमाइलेज भी कहते हैं। तो इसका हंड्रेड वन परसेंट मेरा पता है कि ये आर होगा, ए का आर, ए का आर, ए का आर, ए के आर। चलो एक ऑप्शन कटा, ठीक है। पेंक्रियाटिक जूस के बारे में मुझे पता है अच्छे अच्छे तरीके से कि पेंक्रियाटिक जूस जो होता है, ठीक है, वो इसके अंदर ट्रिप्सिन होता है, ठीक है, ट्रिप्सिन जो कि प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है। तो सी का क्यू होगा, सी का क्यू होगा, सी का क्यू होगा, जैसे ही सी का क्यू होगा आंसर विल बी डी होगा। तो इसमें हमने ज़्यादा समय नहीं दिया और कम समय में एग्जैक्टली हमने मैच कर दिया, कम समय में एग्जैक्टली हमने मैच कर दिया। समझ में आई बात? Stomach, pancreas, duodenum, chief cell. Stomach का शेप कैसा होता है बेटा? Stomach basically inverted C shape और जे शेप होता है। जब आप भूखे रहते हैं तो जे शेप होता है, खा लोगे तो इन्वर्टेड सी शेप हो जाएगा। अब इसमें जे भी शेप है और सी शेप है, कंफ्यूज हो गए, ठीक है, क्या मारे भाई? तो नॉर्मल आपको मारना है।
नॉर्मल आपको मारना है, ठीक है। तो नॉर्मल स्टमक जो है जे शेप होता है, ठीक है। तो ए का, ए का दूसरा, ए का दूसरा, ए का दूसरा है, ए का दूसरा है, ए कटा, ए कटा। अब चीफ सेल कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? चीफ सेल क्या करते हैं भाई साहब? चीफ सेल पेप्सिनोजन सिक्रीट करते हैं। तो डी का फर्स्ट, डी का फर्स्ट, जैसे डी का फर्स्ट हुआ, हाँ डी का फर्स्ट है ना, ये देखो डी का फर्स्ट, डी का फर्स्ट, ठीक है। तो answer will be B, answer will be B, और कोई ऑप्शन बचा ही नहीं, answer will be, answer will be B. देख रहे हैं अप्रोच, अप्रोच सीखना है बेटा, अप्रोच सीख गए काम हो गया। Intestinal juice, stomach, proteolytic enzyme और लार्ज इंटेस्टाइन, बताओ। तो जो आपको बहुत अच्छे से आता है इसको पिक करिए। मुझे तो बस सारा आता है, बट फिर भी स्टमक बहुत अच्छे तरीके से आता है। स्टमक में क्या होगा? अल्कोहल का absorption होगा क्या? हाँ भाई साहब, अल्कोहल का absorption होगा क्या? हम्म, हाँ ना बोलो, अरे बोल दो भाई, नहीं बोलोगे पता ही नहीं है क्या बोलोगे, ये भी बात सही है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होगा, इसमें कोई भी शक नहीं है। तो बी का चौथा होके रहेगा, अगर बी का चौथा होके रहेगा तो बी का चौथा और कोई ऑप्शन में है ही नहीं, और रही नहीं है तो इसका आंसर हंड्रेड परसेंट बी ही होगा। देख रहे हो, तो मैच द फॉलोइंग चार क्वेश्चन नहीं है, वो एक ही क्वेश्चन है, बट आपको अप्रोच पता होना चाहिए कि कैसे अप्रोच करेंगे कि इसे एक क्वेश्चन का दर्जा मिले, ठीक है। और आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है यार, जबरदस्ती इसे मैच करोगे वही मैच होगा, तो क्यों ना अपना समय को फिजिक्स और केमिस्ट्री में दिया जाए, ठीक है। मिल्क प्रोटीन मुझे आता है, मिल्क प्रोटीन को फ्रक्टोज, पेप्सिन, बाइल सॉल्ट, अच्छा इनमें से मिल्क प्रोटीन को कैसिन कहते हैं वैसे तो, अब कैसिन है ही नहीं तो उससे बेहतर ऑप्शन क्या हो सकता है? मिल्क प्रोटीन इज फ्रक्टोज, मीठा होगा, अरे यही होगा ना भाई, यही होगा ना भाई, ठीक है। नहीं, मिल्क प्रोटीन फ्रक्टोज नहीं होता, वेरी गुड, मिल्क प्रोटीन में पेप्सिन होता है, तो ए का तीसरा होगा। चलो भाई ए का तीसरा होगा, ए का तीसरा होते ही, ए का तीसरा होते ही ये भी है, तो दो ऑप्शन गए। अब हमने दो ऑप्शन को एलिमिनेट किया, ध्यान दीजिएगा, तो आपको अब ऑप्शन देखना है, क्वेश्चन नहीं देखना है। तो बी से काम हो सकता है, सी से भी काम हो सकता है, डी से भी काम हो सकता है, तीनों डिसिमिलर है, तीनों क्या है बेटा, डिसिमिलर है। तो देखिए जरा, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट कौन कराता है? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट बचपन से करते आ रहे हैं, बाइल सॉल्ट कराता है, यानी बी का पहला हंड्रेड परसेंट और बी का पहला अगर हंड्रेड परसेंट तो दूसरा इसका आंसर ही होगा बी, ठीक है जी। तो हमने सिर्फ दो ऑप्शन पढ़े और हम करेक्ट ऑप्शन के ऊपर चले गए, और यही क्वेश्चन NEET 2023 में आएगा।
Bile pigment, vomiting, pancreas, saliva. मुझे वॉमिटिंग बहुत अच्छे तरीके से आता है, क्योंकि शादी ब्याह में जाते हो तो वॉमिटिंग ना हो तो फिर मज़ा ही नहीं आएगा। और दो तरीके की वॉमिटिंग होती है, कौन कौन सी भाई? कि अगर शादी ब्याह में जाएं तो एक्स्ट्रा अगर खा लें तब वॉमिटिंग, और लोग अल्कोहल पी लें तब वॉमिटिंग, दोनों में दोनों दोनों होता है। तो वॉमिटिंग क्या होता है भाई? बिलीवर्डिन रिलैक्स रिफ्लेक्स एक्शन हो सकता है, है ना? हाँ, रिफ्लेक्स एक्शन हो सकता है, ठीक है। रिफ्लेक्स एक्शन होगा कि नहीं होगा? अरे बोलो हाँ ना, कुछ भी तो बोलो यार। नहीं होगा, नहीं सर रिफ्लेक्स एक्शन नहीं होगा, हम्म ना, बिल्कुल नहीं होगा। नहीं <laughs> क्या होगा बताओ यार, बताओ। हम्म हम्म क्या होगा? रिफ्लेक्स एक्शन नहीं होगा, यानी बी का चौथा नहीं होगा, हंड्रेड वन परसेंट होगा, और कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है भाई। तो बी का चौथा हुआ तो आंसर भी बी हुआ, क्योंकि बी का चौथा कोई ऑप्शन में है ही नहीं, बी का चौथा कोई ऑप्शन में है ही नहीं। समझ रहे हो? ऐसे क्वेश्चन को करना है, ऐसे क्वेश्चन को करना है। Gastric gland, gastric juice, submucosal gland, constipation. मुझे कॉन्स्टिपेशन आता है, कॉन्स्टिपेशन आता है। कॉन्स्टिपेशन का मतलब होता है irregular bowel movement. Irregular bowel movement का मतलब डी का दूसरा हंड्रेड परसेंट, डी का दूसरा हंड्रेड परसेंट हुआ तो आंसर भी डी होगा हंड्रेड परसेंट। बोलो बोलो, मजा आ गया कि नहीं? ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन को अप्रोच करना है, ऐसे क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे तो आप क्वेश्चन को सही करेंगे, क्वेश्चन सही करेंगे तो आपका सिलेक्शन होगा, होगा कि नहीं होगा? तो बीस बीस क्वेश्चन करें, नहीं तो सारे दो घंटे में हम कर कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है, दो घंटे में कंप्लीट करने वाले हैं। चलो पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन कर लेते हैं, कोई बात नहीं। Simple diffusion, pancreatic juice, reflex action, feeling of fullness, मतलब ऐसा लगेगा कि आप फुल हो पूरा, हम्म फीलिंग ऑफ फुलनेस। बताओ कैसे अप्रोच करना है बेटा, फटाफट आंसर बताइएगा। अब तो आपने सीख लिया, आपने आपने सीख लिया, ठीक है, अब आपने सीख लिया। तो फुलिंग फीलिंग ऑफ फुलनेस यानी आपका पेट हमेशा भरा का भरा रहेगा, यानी आपको इंडाइजेशन हो गया है, इंडाइजेशन हो गया है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि feeling of fullness is indigestion, यानी डी का पहला होगा, डी का पहला होगा, आंसर बी होगा। आंचल वेरी गुड, सपना, पिंकी, किरण, कबीर सिंह, क्या बात है, Gaurav, Aditya, Anamika, good, very good, very good. Vitamin K, vitamin D, vitamin B one, vitamin A. अब सर हमको ना विटामिन ए के बारे में पता है कि नाइट ब्लाइंडनेस कराता है, चलो कोई बात नहीं, जितना पता है उसी से कर दो। चौथा का, चौथे का, तो अरे भाई चौथे का आंसर क्या होगा? सी होगा, हंड्रेड वन परसेंट चौथा सी होगा, चौथा सी होगा, है ना, चौथा सी हुआ चौथा सी हुआ, तो ये कम से कम दो तो गए, एक और पता लगा लो। विटामिन के जो होता है ब्लड को क्लॉट करने में मदद करता है। Haemorrhagic disease in newborn हो सकता है। हेमरेजिक मतलब कुछ रिलेटेड, मतलब ब्लड से रिलेटेड वगैरह। तो क्या आंसर होगा भाई साहब? हम्म, क्या आंसर होगा? बाईस हेमरेजिक यानी के यानी first is related to the B, first is related to the B, अगर first related to the B तो answer will be C, answer will be C. समझ में आया बेटा अप्रोच? और तगड़ा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं NEET के अंदर, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं NEET के अंदर। अब नहीं जानते हो तो कर लो। डी से रिकेट्स होता है। Diarrhoea, hepatopancreatic duct, intestinal juice, gastric peptide. बताओ डायरिया में पूरा पानी पानी हो गया, मतलब एबनॉर्मल बाउल मूवमेंट होगा। ए का दूसरा, ए का दूसरा जैसे ही हुआ, ए गया, ए गया। अब हमें ऑप्शन देखना है, बी से भी काम हो सकता है, डी से भी, कोई भी एक। तो हेपेटोपेंक्रियाटिक डक्ट क्या करेगा बेटा? हेपेटोपेंक्रियाटिक डक्ट क्या होता है? स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, ठीक है। चौथा answer will be C, answer will be C, answer will be C. Muskan Chaurasia, क्या बात, answer will be C, great. Kwashiorkor, बढ़िया क्वेश्चन है ये। General anaemia, dermatitis, marasmus, bleeding. अब इसमें दो तीन बीमारी आपको नहीं आता होगा, बट जो आपको आता है, मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्या आ सकता है आपको? क्वासियोरकर आपके बुक में है, मरासमस आपके बुक में है, ठीक है। ब्लीडिंग एक नॉर्मल टर्म है। चलो आपके बुक में दो चीज़ें हैं NCERT में, और मैंने पढ़ाए भी है इसी चैनल पे, है ना, जाके देख लेना। तो क्वासियोरकर और मरासमस में क्या डिफरेंस है? क्वासियोरकर और मरासमस में क्या डिफरेंस है? दोनों में बच्चा एकदम पतला हो जाता है, ठीक है। दोनों ही प्रोटीन एनर्जी, पीईएम मतलब प्रोटीन एनर्जी मैल न्यूट्रिशन सिंड्रोम है, ठीक है, प्रोटीन एनर्जी मैल न्यूट्रिशन सिंड्रोम है। तो kwashiorkor is related to the protein, ठीक है। तो ए शुड बी आर, लो काम हो गया, एक ही बार में हो गया, और कोई आर है ही नहीं, और है क्या नहीं है ना, आंसर हंड्रेड परसेंट यही होगा। अब मरासमस में देखोगे तो मरासमस में देखोगे तो मरासमस में पैरेक्डोडीन मतलब एंजाइम का होता है, इससे भी होता है, मतलब इसकी कमी होती है। Bleeding is related to, bleeding is related to vitamin C, ठीक है, विटामिन सी, ठीक है, बस। डर्मेटाइटिस स्किन रिलेटेड डिजीज है and they are related to the biotin.
बढ़िया question, answer will be D, answer will be D. Last question of this chapter, yes, hepatic lobules, Brunner's gland, Brunner's gland से काफी क्वेश्चन आते हैं, crypt of Lieberkuhn, sphincter of Oddi and cystic duct. बताओ, ग्लीसन्स कैप्सूल हमारे लिवर से रिलेटेड है, लिवर में हेपेटिक लोब्यूल्स है और कोई लिवर का ऑप्शन है नज़र नहीं आ रहा है, है ना, नज़र नहीं आ रहा है, हम्म, तो नज़र नहीं आ रहा तो ए का तीसरा होगा सबसे पहली बात, ए का तीसरा होगा सबसे पहली बात, तो दो गया। अब हम ऑप्शन देखें, बी भी ठीक है, सी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि सी मैच कर रहा है, डी और ई, ई भी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, मैच कर रहा है। तो हमारे पास देखो ये अप्रोच सीखना है बेटा, हमारे पास बी बचा और डी बचा, यानी बी ब्रुनस ग्लैंड और डी स्प्रिंचर ऑफ ओडाई, मुझे दोनों आता है, आपको भी आता है। तो क्या होगा आंसर बताओ बेटा। तो sphincter of Oddi, sphincter of Oddi देख लीजिए, स्पिंचर ऑफ ओडाई कहाँ होगा, हेप्टोपेंक्रियाटिक डक्ट, यानी पांचवा, यानी D should be fifth, D should be fifth, answer will be D, correct या करेक्ट। तो हमने 25 मैच द फॉलोइंग करें डाइजेशन एंड absorption से, इससे बाहर नहीं आएगा भाई साहब, इससे बाहर नहीं आ सकता, ये मेरा दावा है। बोलो मजा आ गया, मजा आ गया। अब हम breathing and exchange of gases करेंगे, breathing and exchange of gases के कुछ सवाल करेंगे फटाफट। जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए बेटा, ठीक है, और ये वीडियो को अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगा देना है ताकि पता भी चले कि तुम कहाँ से पढ़ रहे हो, किस रिसोर्सेज से पढ़ रहे हो। और NEET को क्रैक करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है the resources, the content, the content quality. ऐसे क्वालिटी आपको नहीं मिलेगा, हमने एक ही जगह पे पूरे मैच द फॉलोइंग को कंप्लीट कराएंगे, तो ऐसे क्वालिटी आपको नहीं मिलेगा। अब हम कहाँ आ गए बेटा, breathing and exchange of gases पे आ गए। इससे भी 25 क्वेश्चन आपसे कराऊंगा, ठीक है। हर चैप्टर से कोशिश करेंगे 25-25 क्वेश्चन करा दूं, ताकि आप जो भी इस साल पेपर दोगे उससे बाहर नहीं जाना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं बेटा। तो fish, reptiles, coelenterate, insect, aquatic arthropod, बताइएगा, मैच करिए बेटा। तो फिश में क्या होता है, गिल्स होते हैं, फिश में गिल्स होते हैं, ए का चौथा, एक ही से काम हो गया, हो गया कि नहीं हो गया, हो गया, yes. SP Singh great, Anamika, Manish good, very good. Asthma, emphysema, pneumonia, ये पढ़ा है, डिजीज में पढ़ा है। तो अस्थमा में क्या होता है कि वीज साउंड आते हैं और जो ब्रोंकियोल्स होते हैं उनमें कंजेशन हो जाता है, ठीक है। तो एक्युमुलेशन ऑफ नैना, एलर्जी या एलर्जी हो सकता है, ठीक है। अस्थमा इज एलर्जिक डिसऑर्डर, तो अस्थमा इज एलर्जिक डिसऑर्डर, ए का तीसरा, ए का तीसरा, ए गया, ए गया। एम्फिसीमा में हमारा जो एल्वेलर एरिया है वो छोटा हो जाता है, तो अ, क्या आंसर होगा? हम्म, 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 हम्म।
एक सेकंड, हम्म, आंसर डी होगा, डी, ठीक है। Answer, sorry sorry sorry, answer A होगा, ए, ठीक है, आंसर विल बी ए। तो बी जो होता है that is recurring of bronchitis and emphysema is accumulation of WBC in alveoli. बड़ा तगड़ा क्वेश्चन है भाई। अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, एम्फिसीमा, ठीक है, फिर से डिजीज से रिलेटेड बताइए। अस्थमा में क्या होगा? अस्थमा में क्या होगा? हम्म, अस्थमा में inflammation of bronchi, bronchi, inflammation of bronchi, गया गया गया, आंसर विल बी फर्स्ट, ठीक है। एम्फिसीमा फिर क्या हो जाएगा? Mucus in alveoli, mucus in alveoli. देख रहे हो कितना तगड़ा क्वेश्चन है, देख रहे हो कितना तगड़ा क्वेश्चन है। चलिए, ऐसे लेवल पूछे जाते हैं, ऐसे लेवल पूछे जाते हैं और आपको लेवल आना चाहिए। हम्म, टाइडल वॉल्यूम कितना होता है? 500 एम एल, 500 एम एल। ए का तीसरा, ए का तीसरा तो तीन ही ऑप्शन है, कुछ और बताओ, इससे काम नहीं चल रहा है। <coughs> इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम आपको बताया था कि इसको पर्ची पे चिपका चिपका लेना और दीवार पे लगा लेना, ब्रश करते समय, नहाते समय, खेलते समय, कभी भी जब भी आपको समय मिले इसको रिवाइज करते रहना है, है ना। ये डाटा आपको आना चाहिए, this is very very important data. Tidal volume again, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume, residual volume. Residual volume कितना होता है भाई साहब? What is the value of residual volume? 1100 to 1200 ml। तो डी का दूसरा होगा, डी का दूसरा होते ही यही आंसर हो जाएगा बी। बोलो, समझ में आ गई, समझ में आ गई बात। Tracheal tube, gills, moist skin, book lungs. Moist skin से सांस लेते हैं कौन? मॉइस्ट स्किन से सांस लेते हैं कौन? बोलो, मॉइस्ट स्किन से सांस लेते हैं कौन? फ्रॉग लेता है। जब वो एस्टिवेशन और हाइबरनेशन में जाता है, जमीन के नीचे धंस जाता है, तो मॉइस्ट स्किन से सांस लेता है। तो यानी सी का दूसरा, दूसरा होगा, सी का दूसरा होगा तो आंसर पहला होगा। इससे भी मैच कर सकते हैं, ये भी मैच कर रहा है, बट, uh, कोई और देख सकते हैं। बुक लंग्स किस में होता है? आर्केडीरिया में होता है। गिल्स किस में होते हैं? फिशेस में होते हैं। बी का चौथा, ठीक है। Tidal volume again, inspiratory reserve volume, residual volume, ये आपको आना ही चाहिए value. Answer should be B, answer should be B. ये वैल्यू आपको आना ही चाहिए, answer should be B, answer should be B.
यहाँ देखिए match the item column first and second, tidal volume, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume, residual volume, vital capacity. ये चिपका लो, इससे सवाल एक आएगा ही आएगा। अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम से कोई भी सवाल अगर आएगा तो इससे सबसे प्रमुख सवाल पूछते हैं वो। वो चाहते हैं कि एक ही क्वेश्चन से सबको आंसर्स बताया जा सके। आंसर इज बी। रिलेट कर सकते हैं अगर आपको नहीं आता है तो, रिलेट कर सकते हैं आपको नहीं आता है। अब यहाँ पे टर्म है, कुछ टर्म आपको आते होंगे, कुछ टर्म आपको नहीं आते होंगे, ये सीखना है आपको। चलो पहले आपको टर्म बता दें। डिस्पनिया का मतलब होता है, डिस का मतलब पेनफुल, डिसमेनोरिया मतलब पेनफुल मेंस्ट्रुएशन साइकिल। तो पेनफुल रेस्पिरेशन, आपको सांस लेने में दर्द हो रहा है तो इसे डिस्पनिया कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कहीं लिखा हुआ है difficulty in breathing might be the answer, ठीक है, इसे रिलेटेड है बट छोड़ देते हैं अभी। एनॉक्सिया का मतलब है कि आ, सांस ले रहे हैं, ऑक्सीजन की मात्रा कम है, ऑक्सीजन की मात्रा कम है, ठीक है, ऑक्सीजन की मात्रा कम हो गई, ठीक है। तो अच्छा हमने ये किया तो ये पक्का यही होगा, तो एफ का दूसरा होगा, एफ का दूसरा होगा, एफ का दूसरा होगा ये, तो ये गया और ये गया। अब आंसर बी और सी में से आंसर होगा, ठीक है, बी और सी में से आंसर होगा। एनॉक्सिया के बारे में अभी मैंने बताया, ठीक है, एनॉक्सिया के बारे में अभी मैंने बताया कि आपको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो क्या होगा, तो stop the oxygen supply in the tissue, anoxia. तो B should be fourth, B should be fourth, इससे भी काम नहीं चला। सी से भी मैच कर गया, सी भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ए भी मैच कर गया, इससे भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। या आपको डी और ई से आंसर पता चलेगा, डी और ई से। तो एम्फिसीमा में एरिया छोटा हो जाता है, एरिया छोटा होगा, एरिया छोटा होगा तो क्या होगा, area destroy the alveolar wall, या तो ई का आंसर फर्स्ट होगा, ई का आंसर फर्स्ट होगा तो इसका आंसर सेकंड होगा। देख रहे हो अप्रोच कैसे करना है। तो हमें जो यहाँ पे मैच हो रहे हैं, जो चीज़ें मैच हो रही है, है ना, जो चीज़ें यहाँ पे मैच हो रही है वो आपको नहीं कंसिडर करना है, ठीक है। आपको फिर से समझाते हैं इस क्वेश्चन। अब यहाँ पे ए मैच कर रहा है, बी मैच कर रहा है, सी मैच कर रहा है और एफ भी मैच कर रहा है, तो इसको आंसर यही दो चीज़ कर सकते हैं, या डी और ई पढ़ना पड़ेगा, डी और ई पढ़ना पड़ेगा, और ये दोनों आपको आता है। तो आपको ऐसा नहीं कि सारे मैच करना शुरू कर दिए। हाइपोकैप्निया क्या होता है, तो हाइपोकैप्निया में decrease CO two concentration blood, तो वो अलग छोड़, ये, ये आपको ऐसे ही कंफ्यूज करते हैं एनटीए वाले, ठीक है। दो तीन चीज़ें डाल देंगे और तुम उसी के पीछे पड़ जाओगे। देखो बहुत सारे बच्चे यही करते हैं, जो नहीं आता उसके पीछे पड़ जाते हैं, और ये जो आता है उसके पीछे पड़ो ना, उसको कंफर्म कर दो कि हाँ ये मेरा सही है। यही अप्रोच आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। अर्थवॉर्म, ह्यूमन, प्रॉन, इंसेक्ट, बताओ जल्दी से फास्ट। हम्म तो इंसेक्ट में क्या होता है? इंसेक्ट में सारे बच्चे जानते हैं, इंसेक्ट में हम्म, ट्रैकियल सिस्टम होता है, ट्रैकियल सिस्टम होगा, गया गया। अब या तो आंसर ये होगा। अब मुझे ऑप्शन देखना है, अब ए पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ए सिमिलर है। अब बी और सी से काम हो सकता है। बी यानी ह्यूमन, ह्यूमन कैसे सांस लेते हैं भाई साहब, ह्यूमन कैसे सांस लेते हैं, हम्म, ह्यूमन कैसे सांस लेते हैं, pulmonary. Answer will be B, answer will be B, answer will be B, answer will be B. समझ गए? हम्म। Earthworm, grasshopper, aquatic arthropod, sponges, ठीक है, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड, स्पॉन्जेस, बताइएगा आंसर 11 का। हम्म, 11 का answer everyone, answer should be C. कैसे? अर्थवॉर्म में मॉइस्ट क्यूटिकल होता है, ग्रासहोपर में ट्रैकियल ट्यूब होता है, ठीक है, तो answer will be C. IC TV inspiratory capacity, TV मतलब tidal volume, ERV expiratory reserve volume, EC expiratory capacity, ये सब आना चाहिए, वॉल्यूम आना चाहिए, कैपेसिटी आना चाहिए, तभी आप आंसर कर पाओगे। 13 का आंसर बताइएगा, 13 का आंसर बताइएगा, answer will be D. Everyone, Tania, Avani, Muskan, cute smile of doctor SK Singh, Zeba, good. Vomit centre, lung situated in dome shape larynx, dome shape diaphragm होता है, डायफ्राम ढूंढो ये, तो यानी सी का पहला होगा, सी का पहला होगा तो यही आंसर होगा। देख रहे हो, दिस इज अप्रोच। मुझे आता है कि डोम शेप डायफ्राम होता है जो नॉर्मल शेप होता है, ऐसे दूल्हे के सर पे ऐसे हो ना छतरी कि जा बेटा बारिश में गीला नहीं होगा, क्योंकि बारिश में तू भी गीला हो जाएगा, मेकअप तेरा उतर जाएगा, दुल्हन पहचान नहीं पाएगी, इसलिए छतरी वाला ऐसे छतरी बना देते हैं, ठीक है। तो डायफ्राम ऐसे छतरी वाला होता है जो नॉर्मल शेप होता है। जब हम सांस लेते हैं डायफ्राम फ्लैट हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? वॉमिट सेंटर वही है भैया, दो दो बार टाइप कर दिया। Lift up the ribs, diaphragm increase the volume, expiration, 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 inspiration. 15 number बताइएगा, 15 नंबर बताइएगा, 15 नंबर बताओ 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 फटाफट। 15 का भैया बी होगा, बी, बी फॉर बॉल। तो कैसे बी हुआ? Lift up the ribs, this is done by external intercostal muscle, ठीक है, और diaphragm increases the volume in Diaphragm increase the volume in anthro anteroposterior axis, ये थोड़ा ज़्यादा ही टर्म हो गया। चलिए, partial pressure of alveoli, inspiratory center, partial pressure in tissue for oxygen and lining of trachea, lining of trachea, बताइएगा answer. Lining of trachea, lining of trachea, सोलह नंबर, सोलह नंबर, हम्म, सोलह नंबर। लाइनिंग ऑफ ट्रैकिया किससे मिलकर बना होता है आपको पता है? हम्म, स्यूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। अरे सी पढ़ने का कुछ फायदा नहीं होगा, और ए और बी पढ़ लो। Partial pressure of alveoli in oxygen, partial pressure alveoli for oxygen क्या होता है बेटा? हम्म, <clears throat> एक सौ चार M M H G, B should be the answer. देख रहे हो, ये होता है अप्रोच, इसे कहते हैं approach. In alveolar air partial pressure of CO2, narrow tube in the lungs, residual volume oxygen transported by the RBC, oxygen transported by the RBC। बताओ आंसर। रेजिडुअल वॉल्यूम कितना होता है भाई? रेजिडुअल वॉल्यूम कितना होता है? एवरीवन आंसर बताओ भाई। रेजिडुअल वॉल्यूम कितना होता है? Greater than tidal volume, obvious है, ग्रेटर देन टाइडल वॉल्यूम। लो हो गया आंसर बी, हो गया आंसर बी, हो गया आंसर बी। देख रहे हो। Respiratory rhythm center, respiration control by pneumatic center, CO2 carried by, CO2 carried by haemoglobin, और कोई तो ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है। तो डी का पहला होगा, डी का पहला हुआ तो दो ऑप्शन कटा, सी बी, देखो बी पढ़ने का कोई फायदा नहीं क्योंकि बी मैच कर रहा है। अब ए या सी से का आंसर होगा, ए और सी से ही काम होगा। Respiratory rhythm centre present in medulla, तो ए का तीसरा होगा, ए का तीसरा होगा तो आंसर भी इसका तीसरा होगा, अठारह का सी। समझ गए, समझ गए बेटा? <clears throat> मजा आ गया। हम्म। Wind pipe arising from pleura, CO2 carried in blood, inspiratory. Pleura जो होता है लंग्स का कवरिंग होता है ना, अरे लिवर स्टमक का है बना रहे हैं, लंग्स का कवरिंग होता है, तो कवरिंग ऑफ लंग्स, तो बी का पहला कंफर्म है, बी का पहला कंफर्म है, बी का पहला कंफर्म है तो आंसर डी भी कंफर्म है। तो सिर्फ एक क्वेश्चन, चारों ऑप्शन हम पढ़ेंगे नहीं क्योंकि बी किसी से मैच कर नहीं रहा है, तो क्यों खामखा मैच करोगे ज़बरदस्ती। तो मैच करने का टाइम आपके पास नहीं है, कम समय में सटीक आंसर ढूंढने का यही तरीका है। फीलिंग ऑफ फुलनेस अभी क्वेश्चन कराया था। Asthma, irregular bowel movement, O R D. O R D का मतलब क्या होता है भाई? O R S, oral rehydration salt होना चाहिए। चलिए देख लेते हैं। तो अस्थमा के बारे में बताइए, सारे लोग अस्थमा के बारे में जानते हैं? हम्म, अस्थमा के बारे में सारे लोग जानते हैं? अस्थमा के बारे में लोग जानते हैं ना? हम्म, तो अस्थमा में इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंकियाई होगा, चौथा। अरे लो हो गया, यही आंसर है। डी का leading to fibrosis, O R D, O R D, oral, ये देखना पड़ेगा यार ओ आर डी का फुल फॉर्म क्या होता है, लीडिंग टू फाइब्रोसिस। देखो मुझे नहीं आता था ये, देखो मैं ऐसा नहीं है कि आपको हर चीज़ आएगा, बट टेक्निक अगर अच्छा होगा तो आप हर क्वेश्चन का आंसर भी दे पाओगे। मुझे, मुझे लग रहा था कि ये मिसप्रिंट है, मुझे लग रहा था कि ओ आर एस होना चाहिए, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट, है ना, बट नहीं, ये कुछ और है, ओ आर डी, समझ रहे हो। बट नहीं आते हुए भी इस क्वेश्चन को हमने सही किया। कैसे? गुड अप्रोच, अच्छे अप्रोच, ठीक है। सी ओ टू कंट्रोल, अब मैं भगवान, मैं तो डॉक्टर हूँ, मुझे सब चीज़ आता है। Basically the fibrosis is concern for the teeth, this is done by the, this is a study by the B D S and M D S person who are very pioneer about the teeth. The fluorosis is due to the excess fluorine in the water, और बेसिकली उन लोगों को होता है जो ग्राउंड वाटर सबसे ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। The hardest part of the body which is called enamel, uh, is distorted. तो इतना मुझे आता है, बट जो एम डी एस वगैरह करते हैं, बी डी एस करते हैं, उनको, uh, बहुत अच्छे तरीके से आता होगा। तो समझ रहे हो, नहीं आते हुए भी हमने कर लिया। अब मैं आपको कहूँ नहीं मुझे सब चीज़ आता है तो वो गलत चीज़ है। नहीं आता है एक्सेप्ट करने में क्या दिक्कत है भाई, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। C O two control, alveolar wall damage, partial pressure of oxygen, oxygenated blood and partial pressure of deoxygenated blood, ये तो आना चाहिए आपको, ये तो बुक में है, ठीक है। बताओ 21, answer will be D. Inspiration is initiated by epiglottis, sound box, trachea. Sound box को हम लैरिंग्स कहते हैं, ये कंफर्म है। सी का पहला, सी का जैसे ही पहला हुआ, अरे कोई बात नहीं, तो ए, ए बी, बी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि बी सेम सेम है, तो या तो ए पढ़ो या डी, ए या D. Trachea divided at T five, answer will be D.
क्लियर है? डन। ऑप्शन हमें देखना है, क्वेश्चन नहीं। ऑप्शन हमें देखना है, क्वेश्चन नहीं। इप्सिता जी ऑप्शन देखना है, क्वेश्चन नहीं। अब यही अप्रोच है, इस ऐसे क्वेश्चन को खाली ऑप्शन देख के करा सक, करा सकते हैं। R R V, F R C, I R V, V C, बोलो वाइटल कैपेसिटी। ये वॉल्यूम पता होना चाहिए, नहीं पता है आज ही इसे NCERT बुक से छापो और शरीर के ऊपर हर जगह चिपका लो, आना चाहिए। आंसर बताओ बेटा, तेईस का सी, तेईस का सी। ये का खुल गया भैया। Tidal volume, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume, residual volume. Light चली गई है, ठीक है, तो मैं काला दिखाई दूंगा, थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा। लैपटॉप बंद कर दो, सेव करके तुरंत बंद कर दो, सेव फाइल करके तुरंत बंद कर दो। 24 का आंसर बताइएगा बेटा। Answer is B, answer is B, answer is B. Match the item, item tidal volume, inspiratory capacity, expiratory reserve volume, residual volume. 25 का आंसर बताएगा बेटा, 25 का सारे लोग आंसर बताएंगे। वही डाटा वाला है, डाटा वाला आपको याद करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। डाटा वाला याद करना पड़ेगा, कोई भी ऑप्शन नहीं है। आंसर बी होगा। तो हमने breathing and exchange of gases का भी क्वेश्चन कर लिया। अब हम बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन से क्वेश्चन करेंगे। मजा आ रहा है बेटा, एक लाइक तो करो फटाफट, मजा आते हुए भी लाइक नहीं कर रहे हो, क्या मतलब है भाई साहब। इस video को कितने लोगों ने लाइक किया पहले हम देखेंगे, तभी तुमको तो एक सेकेंड। लाइक 181, आ, कैसे काम चलेगा? ठीक है, जिन्होंने नहीं किया करिए। बेहतरीन slide, body fluid and circulation के सवाल पूछा जाएगा, मज़ेदार चीज़। चलिए, cardiac arrest, heart failure, heart attack, angina. अब मुझे इन सब में से अंजाइना के बारे में बहुत अच्छे से आता है, वैसे तो सब आता है। अंजाइना में चेस्ट पेन होगा, तो डी का तीसरा कंफर्म है, डी का तीसरा है, तो ये देखिए ये गया, ये गया। अब ए का चौथा, तो ए पढ़ने का फायदा नहीं है, समझ रहे हो, अप्रोच सीखिए बेटा, ए पढ़ने का फायदा नहीं है। और बी और सी से काम चलाइए, बी और सी से। हार्ट फेलियर और हार्ट अटैक में क्या डिफरेंस है, ठीक है, हार्ट फेलियर और हार्ट अटैक में क्या डिफरेंस है, तो हार्ट अटैक को एमआई कहते हैं, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शंस, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शंस कहते हैं।
और मायोकार्डियल इन्फेक्शन कहते हैं। और इसमें होगा क्या कि the heart muscle are suddenly damage, क्योंकि उन्हें सप्लाई नहीं मिलेगी। तो सी का दूसरा होगा आंसर, सी का दूसरा, जैसे सी का दूसरा होगा आंसर भी दूसरा हो जाएगा। देख रहे हैं बेटा अप्रोच, अप्रोच देख रहे हैं। लाइक ही सर बहुत मेहनत करते हैं, करोड़ में होना चाहिए था। <laughs> अच्छा जी। Semilunar valve, bicuspid valve, tricuspid valve, heart बना लीजिए फट से। ये हमारा right atria, sorry left atria, left ventricles, यहाँ पे बाइकस्पिड वॉल्व होता है। तो बाइकस्पिड वॉल्व कहाँ हुआ? तो they allow the right, right में नहीं होगा, लेफ्ट होगा, तो ये नहीं होगा। लेफ्ट वेंट्रिकल्स, लेफ्ट एट्रिया, तो आंसर बी का तीसरा, बी का तीसरा होते ही गया दोनों, ए और अच्छा, और ट्राइकस्पिड वॉल्व क्या होगा? राइट साइड में होगा, तो ये देखिए राइट वाला ऑप्शन है यहाँ पे है राइट वाला, तो यानी ए होगा, इसका ए होगा, ए होगा, ये यही होगा ना। आंसर क्या होगा बेटा दूसरे का? हम्म, हम्म, गड़बड़ हो रहा है क्या? बी का तीसरा, ए का पहला होगा क्या कि दूसरा होगा? आंसर ए होगा ना इसका, है आंसर ए होगा ना इसका, ठीक है बिल्कुल सही बात है, आंसर ए होगा। भाई कंफ्यूज आ जाते हैं हम भी कभी कभी। Fibrinogen, albumin, globulin, thrombocyte, thrombocytes आपको बताया था ये प्लाज्मा प्रोटीन है। फाइब्रिनोजन ब्लड को क्लॉट करने में मदद करता है, तो they help in osmotic balance lacking the lead coagulation of blood, यानी ए का तीसरा होगा हंड्रेड परसेंट, ए का तीसरा होगा, ए का तीसरा होगा, कटा कटा। अब देखते हैं बी सी डी, कोई भी एक और, ठीक है, कोई भी एक और मैच कर दीजिए, आपका आंसर सही आ जाएगा। कोई भी एक और मैच कर दीजिए। एल्बुमिन क्या करता है? ऑस्मोटिक बैलेंस को हेल्प करेगा, बी का पहला answer will be C, answer will be C. समझ गए आप? फाइब्रिनोजन, ग्लोबुलिन, एल्बुमिन, अभी हमने पढ़ा कि एल्बुमिन जो होता है ऑस्मोटिक बैलेंस करेगा, सी का पहला, सी का पहला होते ही ये वाला गया गया है ना, कोई एक फाइब्रिनोजन ब्लड को क्लॉट करेगा, यानी ए का दूसरा, ए का दूसरा, ए का दूसरा, आंसर विल बी डी, चौथा का D, correct. Tricuspid valve, bicuspid valve, semilunar valve, ये अभी अभी कराया था क्वेश्चन, जल्दी से आंसर मारिए बेटा। पहला erythrocyte, eosinophil, neutrophil, lymphocyte, basophil, बहुत बढ़िया चीज, बहुत बढ़िया कलेक्शन है क्वेश्चन का ये, बहुत तगड़ा क्वेश्चन है कलेक्शन का ये।
तो आंसर बताइएगा सिक्स का एवरीवन ए। तो erythrocytes, blood cells, count haemoglobin, transport oxygen. Eosinophil, eosinophil क्या होगा? They resist the infection and associate with allergic reaction IgA, IgE, है ना। फाइब्रिनोजन, ग्लोबुलिन, एल्बुमिन, अभी अभी बताया था, albumin osmotic balance, fibrinogen blood clotting, globulin defence mechanism. कर लोगे ना ये? सेवन का आंसर डी होगा। ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड रिपीटेड क्वेश्चन है। P wave, Q R S, T wave, reduction in size of T wave. तो ये ईसीजी का क्वेश्चन है। ईसीजी में क्या होता है? P Q R S T, ठीक है। तो पी वेव किससे कंसर्न होता है? पी वेव किससे कंसर्न होता है? P wave is the depolarization of atria, depolarization of atria. Q R S किससे कंसर्न होता है? क्यू आर एस किससे कंसर्न होता है? क्यू आर एस किससे कंसर्न होता है? Depolarization of ventricle, depolarization of ventricles, ठीक है। चलिए सी भी करने का फायदा नहीं है, डी से काम होगा। तो डी यानी reduction in size of T wave indicate the coronary ischemia. हाँ, या कोरोनरी इस्कीमिया यानी जो कोरोनरी, कोरोनरी इस्कीमिया का मतलब है कोरोनरी जो ब्लड वेसल होता है जो हार्ट को सप्लाई करता है उसमें प्रॉपर तरीके से ऑक्सीजन नहीं जा पा रहा है, ठीक है। तो नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? पहला हो जाएगा। इसमें ऑप्शन में कुछ मिसमैच है तो इसे छोड़ देते हैं। 11, eosinophil, RBC, AB blood group, platelet, systole. Platelet और सिस्टोल बताओ। सिस्टोल का मतलब होता है, दो चीज़ें बताई थी, सबको डॉक्टर बनना है तो डायस्टोल का मतलब क्या होता है? रिलैक्सेशन, और सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन। तो सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द हार्ट, यानी ई का चौथा होगा। ई का जैसे ही चौथा हुआ तो हमने दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया। अब हम ऑप्शन को देखेंगे, क्वेश्चन को नहीं। डी से भी काम हो सकता है। सी देखिए दो दो होगा तो सी हम पढ़ेंगे नहीं, <clears throat> और बी से भी हो सकता है, ए भी पढ़ेंगे नहीं, ए भी मैच कर गया। तो हमें सिर्फ और सिर्फ आंसर क्या क्या ऑप्शन देखना है, ए और सी में, बी देख लीजिए, बी में आरबीसी, आरबीसी क्या करता है? गैसेस एक्सचेंज करता है, तो आंसर हमारा ए हो जाएगा। ठीक है जी, समझ में आई बात? तो ऐसे क्वेश्चन करना है। Fish, amphibian, reptile, birds, mammals, बताओ डबल सर्कुलेशन किसमें होता है भाई? डबल सर्कुलेशन किसमें होता है? हम्म, ई का तीसरा, बाप रे बहुत सारे ऑप्शन। सी भी देख रहे हो, काफी कमाल की चीज़ है। बताओ आंसर। बारह का सी, बारह का C. Globulin protein, fibrinogen, albumin, basophil, eosinophil, lymphocytes, बताइए आंसर। इस्नोफिल क्या करता है? एलर्जिक रिएक्शंस में मदद करता है, involve in inflammation reactions, match the column component and column second specific functions. ये क्या है? फोर थ्री फाइव सिक्स, ये क्या है? समझ नहीं आ रही। Lymphatic system, pulmonary vein, thrombocytes, lymphocytes, बताइएगा आंसर। सारे लोग आंसर बताइएगा, एवरीवन, क्या आंसर होगा? हम्म, चौदह का कोगुलेशन ऑफ ब्लड कौन कराता है? Coagulation of blood is thrombocytes, thrombocytes या जो platelet is important for the coagulation of blood, सही है। Fibrinogen, granulocytes, largest size of WBC, RBC, सबसे लार्जेस्ट साइज। आरबीसी क्या करेगा इसमें? RBC is important for biconcave shape, इससे काम नहीं बनेगा। क्लॉटिंग कौन करता है? फाइब्रिनोजन करता है। ए का दूसरा, ए का दूसरा, ए का दूसरा होते ही आंसर बी होगा, आंसर बी हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? अब आपको तरीका आपने सीख लिया है, आप थोड़ा फास्ट करिए, ठीक है, आपने तरीका सीख लिया है। थ्रोम्बिन फॉर्म्ड फ्रॉम, थ्रोम्बिन किससे बनता है? एंटी इन्फ्लेमेटरी क्या होता है, ग्लोबुलिन क्या होता है और ए बी ब्लड ग्रुप क्या होते हैं। अब ए बी ब्लड ग्रुप यहाँ यूनिवर्सल रेसिपिएंट है, तो डी का दूसरा होगा। डी का जैसे ही, हम्म, डी का जैसे ही दूसरा हुआ आंसर इसका सी हो गया, सोलह का सी। क्लियर है बेटा everyone? Ananya Singh, Tania Kabir, great, Meenakshi, Aanchal, Gautam. Plasma most abundant cell of the blood, most abundant cell of the blood is, average life span of RBC is 120 दिन। भैया दीदी का क्वेश्चन, सी का चौथा होगा, सी का चौथा होगा, सी का चौथा होगा तो यही आंसर बी होगा। अच्छा भैया दीदी का क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, RBC is formed inside the bone marrow, life span फट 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 मार के एक घंटे में दो भी दो सौ क्वेश्चन करा देते हैं, है ना। और बच्चे मैसेज करते हैं अरे भैया जो थे एक घंटे में 200 क्वेश्चन कराते हैं, आप एक घंटे में 20 ही क्वेश्चन कराते हो, जाओ हम नहीं करेंगे, आपके साथ प्रैक्टिस नहीं करेंगे, बताओ 20 क्वेश्चन करा देते हो। बेटा ये जो 20 क्वेश्चन है ना वो भैया दीदी के 200 क्वेश्चन पे कई गुना भारी है। समझ में आई बात? वैसे प्रैक्टिस करोगे तो कोई परफेक्शन नहीं नजर आएगा, मन की संतुष्टि हुआ हाँ हमको आता है, बट NEET में फेल हो जाओगे। बट ऐसे ही 20 क्वेश्चन करोगे ना तो तुम्हें कुछ सीखने को मिलेगा, और ये सीखोगे तो NEET में स्कोर बढ़ेगा, स्कोर बढ़ेगा तो आपका सिलेक्शन होगा। तो सिलेक्शन के लिए बेटा Dr. SK Singh. समझ में आई बात? 60 से 65% क्या होता है, 6 से 8% क्या होता है, 2 से 3% क्या होता है, 20 से 25% क्या होता है, बताओ। हम्म बताओ। 18 का आंसर इज बी। रिलेट कर लीजिए। न्यूट्रोफिल सबसे ज़्यादा तो मारो ना, दूसरे का पहला होगा 100%, दूसरे का पहला होगा, मतलब पहले का पहले का पहले का दूसरा होगा, पहले का दूसरा हुआ तो लो आंसर ऐसे भी कर सकते हो, कैसे भी मतलब कर सकते हो। स्टडी फन टाइम। जय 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 कुमार, ओके। तेजस्विनी बायो में बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे हैं आपके वजह से, thank you Tejaswini ji. Purkinje fibre with left and right bundles formed elements. और ये क्लास सेशन को ख़त्म होने के बाद लाइव जो चैट करते हो ना, लिखते हो, जो मेरे अच्छे बच्चे हैं 100-200 बच्चे, वो ख़त्म होने के बाद कमेंट में लिखिए कि आपको कैसा लग रहा है। यहाँ नहीं, लाइव चैट के बाद नहीं, जब ये सेशन ख़त्म हो गया तो लिखना है कि आपको ये कैसा लगा सेशन, है ना, क्या और आपको चाहिए, मतलब क्या आप इम्प्रूव कर पा रहे नहीं कर पाएंगे, ताकि जो टीम है वो प्रॉपर फीडबैक लेके और आपको इम्प्रूव, मतलब और सेशन को हम इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। Universal donor 101% O blood group होगा, होगा कि नहीं होगा? ठीक है, होगा कि नहीं होगा? होगा ना। तो डी का दूसरा होगा, डी का जैसे दूसरा हुआ, डी का जैसे ही दूसरा हुआ, आंसर भी दूसरा हो गया, आंसर भी दूसरा हो गया। समझ में आ रही बात? मजा आ गया, ग्रेट।
Incomplete double circulation, T wave, Q R S complex, close circulation. तो टी वेव को पता ही है, तो Q R S T wave, T wave में क्या है, वेंट्रिकल उस समय आराम करता है। तो आराम करने को क्या कहते हैं, आराम करने को क्या कहते हैं, यही ऑप्शन ही है वेंट्रिकल से रिलेटेड, तो यही होगा, नहीं होगा। अच्छा ये भी है, हाँ, रिपोलराइजेशन भी है, फंसा दिया ना, अरे कुछ नहीं फंसा है, आंसर बी है भाई, आंसर बी है, कुछ नहीं फंसा है। तो टी वेव जो होगा हमारा, टी वेव जो होगा वो क्या होगा, रिपोलराइजेशन होता है। Q R S is depolarization of ventricle, C का तीसरा होगा। लो हो गया काम, कुछ नहीं फंसेगा भाई साहब, कुछ नहीं फंसेगा। Superior vena cava, inferior vena cava, pulmonary artery, pulmonary vein, दिल बनाइए। इधर से सुपीरियर वेना कावा, यहाँ से inferior vena cava. Superior vena cava में क्या करता है, deoxygen blood from those part of the heart which is present above the heart, carry deoxygenated blood to the lungs, mm, carry oxygen, carry deoxygenated blood from the lower part, ये इन, ये, ये हमारा इंफीरियर वेना कावा हो गया, तो बी का आर हो गया, ठीक है, बी का आर होगा, बी का आर जैसे ही हुआ, बी का आर, बी का आर जैसे ही हुआ तो यही आंसर होगा सी का, सी। इक्कीस का आंसर क्या होगा बेटा, सी होगा। बताइए। Serotonin is secreted by, serotonin is secreted by, serotonin is secreted by, hmm, बोलो बाईस का आंसर क्या होगा, C, C. Seventy M L stroke volume होता है। लो ए का चौथा, ए का चौथा होती है, मार दो आंसर। सेवेंटी एम एल तो आपको पता ही है ना, है ना, तो ये तो पता ही है आपको। बस पाँच सौ फिर क्या होगा, पाँच सौ तो आता ही है, कार्डियक आउटपुट होगा। Normal diastolic blood, four chamber heart, single circulation, agranulocytes, agranulocytes.
बोलो बी। तो normal diastolic blood pressure is 80 mmHg, ठीक है। Four chamber heart is present in the birds. Single circulation is found in the sclerodon and agranulocyte is lymphocytes. बढ़िया question. Last question, osmotic balance is important, they are done by the albumin. Contraction of heart is called systole. Gaseous transport for the RBC, immunity is globulin. What is the answer? D. अगर आपको सारा आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो फिर गड़बड़ बात है। अब हम क्वेश्चन करेंगे, देख रहे हो अब मतलब बेहतरीन बेहतरीन स्लाइड, कभी लाल पे, कभी ब्लू पे, कभी कुछ पे, ताकि आपका मन लगा रहे और तुम लोग भाग जाते हो। निशा जी कैसे काम चलेगा बताओ। हम्म। मज़ा आ रहा है बेटा। लोकोमोशन, न्यूरल और केमिकल कंट्रोल है। डेढ़ बजे तक क्लास होगी। अभी टाइम क्या हो रहा है? अरे अभी टाइम बहुत है, तो तीन चैप्टर हमारे पास है, आराम से क्लास होगी, ठीक है। पाँच मिनट का ब्रेक ले लें, नहीं दो मिनट का ले लो, पाँच मिनट ज़्यादा हो जाता है। तभी समय हो रहा है बारह अड़तीस, बारह अड़तीस हो रहा है, ठीक है। इसे चालीस कर लेते हैं तो ट्वेल्व फोर्टी फाइव में करते हैं, रिज्यूम एट ट्वेल्व फोर्टी फाइव, ठीक है।
शुरू करते हैं। सारे बच्चे आराम करने गए हैं। तो मैच करना है बेटा, अमोनोटैलिक, यूरियोटैलिक, यूरिकोटैलिक, सबके एग्जाम्पल मैंने याद करवाया था, ठीक है, याद होगा तो, और लिख लिख के करवाया था, ठीक है। तो अमोनोटैलिक में क्या होगा बताइए, अमोनोटैलिक में क्या होगा? इक्वेटिक इंसेक्ट्स, ठीक है, इक्वेटिक इंसेक्ट होंगे और बोनी फिश होंगे और इक्वेटिक एम्फीबियंस होंगे। एक तीन पाँच यही जीत गया, एक तीन पाँच यही जीत गया, ठीक है, एक तीन पाँच यही जीत गया, ठीक है, एक तीन पाँच यही जीत गया।
Glycosuria, ketonuria, glomerulonephritis, uraemia, ठीक है, यूरेमिया। तो ग्लाइकोसूरिया का मतलब क्या हुआ? ग्लाइकोसूरिया का मतलब ये हुआ the excess urea in the blood. No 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 नहीं, excess glucose in the blood. या तो ए का दूसरा, ए का दूसरा हुआ, दूसरा हुआ कटा कटा, या तो बी आंसर होगा या सी आंसर होगा, ठीक है। अब कीटोन्यूरिया का मतलब क्या हुआ? The presence of ketone bodies in urine, तो आंसर इज सी, ठीक है। समझ पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं आप? Proximal convoluted tubules, descending limbs, ascending limbs, distal convoluted tubules. तो आपको आ, को, जो नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है वो पता होना चाहिए, ठीक है, और क्या क्या करते हैं वो भी पता होना चाहिए। तो पीसीटी का मेन काम क्या होता है? पीसीटी का मेन काम क्या होता है? PCT is maintain the pH and ionic balance of the body, NCERT में लिखा हुआ है। कटा कटा। अब बी पढ़ने का कुछ फ़ायदा नहीं है क्योंकि बी सेम है, है ना। सी और डी यानी असेंडिंग लिम्ब और distal convoluted tubules, distal convoluted tubules ये वाला, ठीक है। ये क्या करता है? Distal convoluted tubules, distal convoluted tube maintain the sodium potassium balance in the body, ठीक है। तो the answer will be first, answer will be first, yes और no. Urinary bladder, Malpighian corpuscles, podocytes, renal tubules, renal tubules, ठीक है, बताइएगा आंसर। यूरिनरी ब्लैडर क्या करता है? What is the function of urinary bladder? Minute space for the filtration of blood, ये होगा। यूरिनरी ब्लैडर का भी फिल्ट्रेशन करता है भाई साहब पाप। हम्म, तो यूरिनरी ब्लैडर स्टोर यूरिन करता है। जानबूझ के गलत कर रहे हैं ताकि आपको पता चले। ए का तीसरा, ए का तीसरा होते ही यही आंसर होगा D. Ultrafiltration, concentration of urine, transport of urine and storage of urine. Storage of urine in urinary bladder, D का तीसरा, डी का तीसरा होते ही इससे ज़्यादा काम बनेगा नहीं। ट्रांसपोर्ट ऑफ यूरिन यूरेटर से आता है, ठीक है, तो सी का दूसरा, सी का दूसरा होते ही ई गया, ठीक है। ए पढ़ने का कुछ फ़ायदा नहीं है, बी से काम होगा। Concentration of urine is mainly reported in, concentration of urine is mainly reported in loop of Henle, तो answer will be B. Avani, Durga, very good. Kiran, good, very good. Glycosuria, gout, renal calculi, glomerular. Gout मतलब गठिया, रीनल कैलकुलाई का मतलब पत्थर इनसाइड द किडनी। तो accumulation of uric acid in joint is a गठिया, बी इज फर्स्ट, बी का पहला होगा, बी का पहला होती ही आंसर डी हो गया। और आपको रीनल कैलकुलाई कैलकुलाई मैच नहीं करना है, क्यों करोगे भाई, समय है क्या आपके पास? तो renal calculi, the masses of crystallized salt deposit inside the kidney.
दे फॉर्म अ पत्थर, छोटा छोटा पत्थर। Proximal convoluted tubule, distal convoluted tubule, loop of Henle, counter current and renal corpuscles. बताओ तो पीसीटी में 70 से 80% इलेक्ट्रोलाइट रीअब्जॉर्ब होते हैं, तो ए का तीसरा होगा, होगा कि नहीं होगा? हम्म, ए का तीसरा होगा, ए का तीसरा हुआ तो ये गया, सिर्फ यही गया, इससे काम ज़्यादा बन नहीं पाया, कोई बात नहीं। डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स क्या करता है? डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स क्या करता है? डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड और रीअब्जॉर्प्शन ऑफ आयन करता है। चौथा, चलो बात बन गई, answer will be B, answer will be B, answer will be B. ठीक है जी, समझ में आ गई बात। बताइएगा, ultrafiltration, concentration of urine, transport of urine, storage of urine, ये रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है question. Uraemia, haematuria, ketonuria, glycosuria, proteinuria. नौ नंबर, हम्म, नौ नंबर बताओ। हम्म, answer is A, answer is A. ठीक है, ये पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है। ग्लाइकोसूरिया, गाउट, अरे रिपीटेड नहीं, रिपीटेड नहीं है। ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस इसमें अलग ऑप्शन है, ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस इसमें अलग ऑप्शन है। ठीक है, तो answer will be D, match करिएगा। Nephridia, Malpighian tubules, flame cells, proboscis gland. Excretion को जोड़ा गया है चैप्टर फोर्थ यानी एनिमल किंगडम से। ऐसे जोड़ जोड़ के आंसर बनाते हैं, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आजकल ट्रेंडिंग यही चल रहा है। तो फ्लेम सेल आपको पता है कि फ्लेम सेल किसके अंदर होता है, फ्लेम सेल आपको पता होना चाहिए कि किसके अंदर होता है। तो flame cell is reported in flatworm, हाँ, flame cell is reported in flatworm. C का तीसरा, सी का तीसरे से बात बन नहीं पा रही है। ठीक है, proboscis gland is reported in Balanoglossus, ये बात बन गई, आंसर बी हो गया। Aanchal very good, Neha, Arif, Alam, Avani. मेरा सीयूटी का एप्लीकेशन फॉर्म में सिग्नेचर ब्लर हो गया है, करेक्शन विंडो का टाइम चला गया है, क्या करें? नाम जपिए बेटा, अब कुछ तब टाइम चला गया है तो क्या कर सकते हैं, नाम जपिए Dr. SK Singh, और सीयूटी की जगह NEET दीजिए, क्योंकि सीयूटी दे के क्या करेंगे, सीयूटी ये क्या क्या फुल फॉर्म होता है भैया, हमको नहीं पता है, उससे क्या करेंगे बीएससी एमएससी करके। अगर, अगर आपका सपना है डॉक्टर बनना तो NEET दीजिए, और नहीं है सपना है तो कुछ भी मत दीजिए। वो तो मन की दिलासा है कि हम बीएससी कर रहे हैं, उससे क्या ही होगा, मन की दिलासा से कुछ थोड़े ना हुआ है आज तक।
ये देखो आंसर ए है, ठीक है। Green gland reported in crustaceans, पढ़ाया हुआ क्वेश्चन। ठंडा पानी पीजिए, लंबा सांस खींचिए और नाम जपिए Dr. SK Singh. ये तीन उपाय कर लोगे तो जो सिग्नेचर ब्लर हुआ है वो बिल्कुल साफ सुथरा दिखाई देने लगेगा। Ultra filtration, concentration of urine, transport of urine, storage, कितना बार क्वेश्चन पूछा जाएगा भाई, काटो। माल्फिजियन कॉर्पिक्यूज, माल्फिजियन बॉडी, देखो दो दो चीजें हैं, एक कॉर्पिक्यूज है, बॉडी है, एडीएच और हेनलेस, ठीक है, ठीक है, बोलो। पंद्रह नंबर आंसर सी होगा, मैच कर लीजिए। ये देखो ना, एडीएच क्या करता है, ADH basically is important for prevent diuresis, ज़्यादा से ज़्यादा सुसुना है। डीसीडी कहाँ ओपन होगा, कलेक्टिंग डक्ट में, DCD open in collecting duct. A का तीसरा होगा हंड्रेड परसेंट, ए का तीसरा होते ही बी आंसर हो गया लो, ए का तीसरा ही होते ही बी आंसर हो गया लो, ठीक है, समझ में आ रही बात, great. Micturition JG cell, JG cell secrete renin, लो, बी का पहला, बी का पहला, बी का पहला, काटो काटो, घोलो लगा लो। Urinary bladder is storage of urine, C का चौथा, सी का चौथा, आंसर मारो सी। देख रहे हो अब आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा है मैच द फॉलोइंग? अब आपको तरीका अगर पता चल गया तो आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा है? रियली आसान, इट्स रियली आसान, ठीक है, बहुत ही आसान हो गया ये, हद से ज़्यादा आसान। अठारह number, GFR average urea excreted out, lungs remove CO2, adult human urine, adult human urine. ये आप डाटा याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है data, data is very important, data is very important, data is very important, ठीक है, data is very important, data को याद कर लीजिए। Lactic acid is secreted by liver के थ्रू, बताया था ना कि लैक्टिक एसिड जो होता है बनता है वो मसल के अंदर इकट्ठा होता है, फिर जब हम आराम करते हैं तो लैक्टिक एसिड जो मसल के अंदर इकट्ठा है वो कहाँ चला जाता है बेटा, लिवर के अंदर जाता है। कोरी साइकिल होता है, कोरी साइकिल के बाद कोरी साइकिल से ये होता है, तो ए का पहला होगा।
ठीक है, ए का पहला हो गया, यही आंसर मार दो फिर। उन्नीस का ना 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 ना, कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? हम्म, कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? हम्म, कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या? हाँ, बिलीरुबिन या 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 इट्स गड़बड़। Bilirubin is concern for the liver. ठीक है, सी का पहला, सी का पहला आंसर बी होगा बेटा, ए नहीं होगा। और lactic acid is excreted by skin. भाई साहब कितना बढ़िया क्वेश्चन है यार। A N F causes what? A N F causes what? A N F क्या करता है? वैसोडाइलेशन करता है। जब बीपी बढ़ जाता है तो वैसोडाइलेट कर देता है। ऑस्मो रिसेप्टर बॉडी फ्लूइड, बढ़िया क्वेश्चन है। नाइनटीन का तगड़ा क्वेश्चन है, आंसर इसका बी है, ए नहीं है। कंफ्यूज हो जा सकते हैं। बताइए, ये बहुत बार कराया हुआ क्वेश्चन है, जल्दी से मैच करके सारे लोग आंसर बताएंगे प्लीज। इप्सिता, कबीर, शुभम, अवनी, बताओ बेटा। बीस नंबर, बीस नंबर, बीस नंबर, आंसर इज डी। अच्छा, दिव्यांश सिंह कह रहे हैं कि आप पेशेंट बनने के लायक नहीं हैं, डॉक्टर कौन बना दिया आपको? पेशेंट से भी यही बोलेंगे कि ठंडा पानी पियो और डॉक्टर SK Singh का नाम जपो। अरे हाँ, तुम्हें कैसे पता है? पेशेंट को भी हम यही बोलते हैं, ठंडा पानी पियो, नाम जपो doctor SK Singh. Yes, you are true. Patient को भी यही बोलते हैं, पेशेंट दवाई से कम इस तीन डायलॉग से सही होता है। ठीक है, तो तुम्हारे जैसे लोगों को हम ढूंढते हैं। Water reabsorption, A N F, dialysing membrane, angio, angiotensin, angiotensin second. बताओ बेटा। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का आंसर बताएंगे सारे लोग। एंजियोटेंसिन सेकंड क्या करता है? एंजियोटेंसिन सेकंड क्या करता है? हम्म, एडीएच, एडीएच से रिलेटेड है ना ना ना, एडीएच से रिलेटेड नहीं है।
एड्रेनल कॉर्टेक्स, यानी डी का दूसरा, डी का दूसरा, डी का दूसरा, इससे काम बना नहीं ज़्यादा। ए से कुछ होगा नहीं, बी से कर सकते हैं। A N F, A N F क्या करता है? A N F arterial natriuretic factor is important for the vasodilation. या आंसर इज सी। ठीक है, answer is C. Lungs flame cell, lungs flame cells, lungs flame cells, glomerulonephritis, most toxic nitrogenous wastage. ठीक है, ठीक है, बताओ। हम्म, फ्लेम सेल्स जानते हो आप? बोलो जल्दी आंसर बोला, वेट कर रहा हूँ। आंसर इज ए। आंसर बोला करो भाई साहब। Aquatic insects, glycosuria, land snails, renal calculi, पत्थर। हाँ, सब crystallize salt within the kidney. D का दूसरा, डी का दूसरा, अरे यार एक और फंस गया, इससे काम नहीं होगा, गया गया। सी से काम हो जाएगा, बी से भी होगा, ए से नहीं होगा, ए नहीं करेंगे हम, तो ग्लाइकोसूरिया से कर लो। ग्लाइकोसूरिया का मतलब क्या होता है? Presence of glucose in the urine. ठीक है, तो बी का, बी का पहला, बी का पहला, answer is D, answer is D. ठीक है जी, समझ में आ गया। 23, आंसर इज डी। 24 नंबर बताइएगा, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइएगा। रिपीटेड क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइएगा। 24 number, answer is D. Last question, ultrafiltration, concentration of urine, transport of urine, storage of urine, repeated question, answer is B. तो हमने एक्सक्रीटरी सिस्टम को ख़त्म किया, अब हम पढ़ेंगे movement and locomotion, movement and locomotion. ठीक है, ठीक है, मूवमेंट एंड लोकोमोशन।
मज़ेदार स्लाइड्स, बढ़िया क्वेश्चन, सारे लोग करेंगे। मायोसिन, एक्टिन, ट्रोपोमायोसिन, ट्रोपोनिन। तो मायोसिन जो होता है मोटा होता है और इसके ऊपर एक्टिन स्लाइड होता है, तो ए एम है और ए ए है, इससे हो जाएगा कुछ, ठीक है। तो myosin is important for change the shape during the contraction. A का चौथा, ए का चौथा होते ही दो ऑप्शन गए, ठीक है। बी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं कि बी सेम है, सी और डी से काम हो सकता है। तो ट्रोपोमायोसिन क्या करेगा, ट्रोपोमायोसिन क्या करेगा, ट्रोपोमायोसिन आंसर इज सी, या tropomyosin is slide toward the M line during the contraction. तो ये क्वेश्चन वही कर पाएगा जिसे कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का आइडिया हो, ठीक है। Fast muscle fibre, slow muscle fibre, actin filament, sarcomere. बताओ फास्ट मसल फाइबर, तो फास्ट मसल फाइबर क्या होते हैं? Fast muscle fibre is lactic acid, ठीक है। Slow muscle fibre is myoglobin and actin filament is for contractile unit, इससे मैच कर सकते हैं। कार्पल टार्सल, कार्पल नीचे वाला tarsal, glenoid cavity and incus. Glenoid cavity के अंदर हमारा जो ह्यूमर है वो आके अटैच होता है, ठीक है। तो wrist bone of the forelimb, pectoral girdle, या पेक्टोरल गर्डल हो सकता है, हम्म, हम्म, पेक्टोरल गर्डल ही होगा। सी का चौथा, ग्लेनॉइड कैविटी एक शैलो कैविटी है जहाँ से हेड ऑफ ह्यूमरस जुड़ता है और शोल्डर जॉइंट बनता है। देयर पेक्टोरल गर्डल, इससे रिलेट करके मार सकते हो। अरे ball and socket joint, hinge joint, gliding joint, saddle joint, जितने भी जॉइंट्स हैं उनके एग्जाम्पल आनी चाहिए। तो ball and socket joint between humerus and pectoral girdle अभी मैंने बताया था। तो ए का पहला होगा, ए का पहला दोनों में है, काटो काटो। अब बी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है तो बी छोड़ दो, सी और डी से काम हो जाएगा। ग्लाइडिंग जॉइंट क्या करेगा, ग्लाइडिंग जॉइंट बताओ, gliding joint is concern for the between the carpal, तो सी का तीसरा आंसर होगा, सी का तीसरा होगा, तो आंसर विल बी फर्स्ट, ठीक है जी। समझ में आया? Tania, Payal, Ipsita, Kiran, Avneet, Ananya, Kabir, Tejaswini, yes. Acromial process, lateral malleolus, olecranon fossa, trochlear notch, sesamoid bone, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इनमें से कुछ भी नहीं आता है तो इसे लिख लीजिएगा, क्योंकि इससे सवाल पूछा जाएगा, इससे सवाल पूछा जाएगा, ठीक है, इससे सवाल पूछा जाएगा। तो आंसर इज डी। रिलेट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, समझ सकते हैं।
Match the column, ribs, vertebra, phalanges, sternum. ठीक है, रिब्स कितने होते हैं बेटा? रिब्स कितने होते हैं? हम्म, चौबीस, वेरी गुड। ए का चौथा नहीं हुआ, बात नहीं बन पाई, ये तो सब में है। हम्म, चलो तो ये सब में है तो कोई और। वर्टेब्रल कॉलम छब्बीस, बी का पहला, बी का पहला, बी का पहला, तो यह सी और डी कोई और पढ़ो फिर। फेलेंजेस कितने होते हैं? चौदह उंगलियां है ना। आंसर इज डी सी। ठीक है, आंसर इज सी। बढ़िया क्वेश्चन है, मजा आ रहा है। Sternum, glenoid cavity, free movable joints, free movable joint है साइनोवियल जॉइंट। सी का पहला, एट का आंसर बी। देख रहे हो, देख रहे हो, मजा आ रहा है। टिटीनी पढ़ाया था मैंने, ऑस्टियोपोरोसिस पढ़ाया था, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी पढ़ाया था, अर्थराइटिस, माइस्थीनिया ग्रेविस। ऑस्टियोपोरोसिस से बहुत बार क्वेश्चन आता है। Osteoporosis bone mass is decreases, यही सही लग रहा है। बोन मास इज डिक्रीजेस यानी बी का चौथा पांचवा होगा, बी का पांचवा होगा तो ये भी पांचवा है। काटो काटो। अब ए पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि चौथा चौथा है। सी डी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि डी सिमिलर है, यानी सी और ई से काम होगा, सी और ई से काम होगा। तो माइस्थेनिया ग्राविस जो होता है, माइस्थेनिया ग्राविस क्या होता है? माइस्थेनिया ग्राविस बेसिकली क्या होता है बताओ? Myasthenia gravis is autoimmune disease. तो ई का पहला हो जाएगा, ई का पहला होते ही आंसर सी हो जाएगा। बढ़िया क्वेश्चन है, अप्रोच से जल्दी क्वेश्चन होगा। अगर आपको अप्रोच नहीं आएगा आप फंसे रह जाओगे, चारों ऑप्शन को पढ़ते रह जाओगे, समय बर्बाद हो जाएगा। और समय बर्बाद हो गया तो NEET तो कह छोड़े दो, कोई भी एग्ज़ाम आप पास नहीं कर पाओगे। खेल पूरा एग्ज़ाम को पास करने का है, समय को सही तरीके से उपयोग करना और सारे फॉर्मेट को समझना, ट्रिक समझना। Voluntary striated, involuntary, non striated, involuntary striated, hydra. हम्म बताओ।
Ten, answer will be, answer will be B. Relate कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं। Streaming protoplasm, amoeboid movement, muscular movement, ciliary movement, ciliary movement. बताइए ग्यारह का आंसर। तो स्ट्रीमिंग ऑफ प्रोटोप्लाज्म किससे द्वारा होता है? Streaming of protoplasm is done by the amoeba. तो ए का तीसरा होगा, ए का तीसरा, ए का तीसरा, कटा कटा। अब इसमें डी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि डी इससे मैच है, यानी बी और इससे हो सकता है, ठीक है। तो बी का पढ़िए, तो बी यानी एमोबाइड मूवमेंट किसके अंदर होता है? मैक्रोफेज के अंदर होता है, डब्ल्यूबीसी के अंदर होता है, अमीबा की तरफ मूव करते हैं। Answer is B. Muscle bundle syncytium, muscle fibre, ATP binding site, बताइएगा। जानकारी भरा प्रश्न बारह नंबर, जानकारी भरा प्रश्न बारह number. Answer will be E, answer will be E, ठीक है। नहीं आता है रिलेट कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। Red fibre, white fibre, light band, dark band, तेरह number. Answer is C, answer is C, answer is C. समझ में आई बात? आंसर इज सी, समझ में आ गई बात। Upper limbs, vertebral column, ribs and face. हम्म, बोलिए क्या आंसर होगा इसका? आप, आप तो टेक्निक अपनाओ यार, मैं ही थोड़ा ना करूँगा, टेक्निक अपना के करिए, ठीक है। Pectoral girdle, sternum, ribs, skull, पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर। स्टर्नम एक ही बोन होता है, बी का तीसरा, आंसर इज तीसरा। स्टर्नम एक ही बोन होता है, ए का दूसरा, हम्म, बात नहीं बन पाई। रिब्स चौबीस, बी का तीसरा, Pelvic girdle, pelvic girdle तीन, तीन बोन बनते हैं, ilium ischium pubis, ilium ischium pubis. Answer is A, answer is A. Ball and socket joint, hinge joint, pivot joint, saddle joint. Hmm, 17 का आंसर बताएंगे। आंसर इज बी। अब तो आ गया ना समझ में सारा चीज़। Skull bone joint between adjacent vertebra, considerable movement, vertebrochondral ribs, vertebrochondral ribs बोलेंगे सारे लोग। आंसर 18 का answer is B. Pelvic girdle, hyoid, ear ossicle, sternum, ear ossicle and sternum, 19 number. Hyoid एक बोन होता है तो बी का चौथा, बी का चौथा जैसे ही हुआ ये गया ये गया। अब कोई एक ईयर ऑसिकल्स में तीन बोन होते हैं, टोटल ईयर ऑसिकल्स नहीं, टोटल पूछा है तो छः बोन होंगे। सी का पहला आंसर विल बी सी। ठीक है जी। Ball and socket, hinge, pivot, saddle. Ball and socket joint is a humerus and pectoral girdle. A का पांचवा, ए का पांचवा होते ही पहला मार दो, <laughs> नहीं ए भी है कटा। बी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, डी पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, सी से काम चलाओगे, सी से काम चलेगा तो सी यानी पाइवोट जॉइंट, एटलस और एक्सिस, आंसर इज पहला। Cardiac muscle, light band, dark band, sarcomere, बताओ। कार्डियक मसल हार्ट के अंदर प्रेजेंट होता है, ए का, ए का तीसरा, ए का तीसरा, ए का तीसरा, गया गया। Light band is seen in I band, answer is पहला। Fast muscle, slow muscle, actin, ये मैंने पढ़ाया था, रिपीट हो रहा है, बताइएगा आंसर। ये मैंने पढ़ाया था, रिपीट हो रहा है, आंसर बताएंगे। 22 का सी।
Uh, sternum, glenoid cavity, freely movable joint, synovial joints, cartilaginous joints, slightly movable joint, vertebral column. तो सी का पहला, डी का तीसरा, सी का पहला, सी का पहला, डी का तीसरा। हाँ, अरे भाई साहब, हम्म, रुक जाओ, डी का दूसरा होगा। Cartilaginous joint is vertebral joint, हाँ ठीक है, डी का दूसरा, तीसरा नहीं। तो इसमें इतना ही है लोकोमोशन एंड मूवमेंट में। अब हम लोकोमोशन एंड मूवमेंट में इतना ही है। अब हम न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से सवाल पूछेंगे, और एक चैप्टर और बच गया हमारा, केमिकल कंट्रोल एंड इंटीग्रेशंस, ठीक है, तो दोनों से सवाल करेंगे। Resting phase, depolarization phase, repolarization phase, hyper, hyperpolarize phase. First का आंसर बताएंगे प्लीज, बढ़िया क्वेश्चन। Answer is C, relate कर सकते हैं प्लीज। अच्छा करेक्ट मा-, मारना है। Corpora quadrigemina, cerebellum, hypothalamus, medulla. Medulla forebrain का हिस्सा नहीं है और ये भी फोर ब्रेन का हिस्सा नहीं है। सेरेब्रम हाइंड ब्रेन का हिस्सा है, हाइपोथैलेमस मिड ब्रेन का हिस्सा नहीं है। तो answer will be B, answer will be B. Fovea centralis, iris, pupil, lens, optic nerves, बताइएगा। फोविया सेंट्रालिस में सबसे ब्राइटेस्ट इमेज बनता है, तो, अ, focus light on the retina transmitted to the center, provided the opening of entry of eye. Fovea centralis क्या लग रहा है? तो fovea centralis is, uh, that reduces the RBG lights. तो लो एक ही में हो गया। आयरिस फिर क्या करेगा? Iris control the amount of light entry and this is also important for the colourful eye. Answer is first. Vertebral cortex incorrect ढूंढना है, incorrect, incorrect combination, this is incorrect combinations, बाकी सब सही है। Organ of Corti contain the hair cell for auditory receptor, they are important for the hearing. Fifth, fifth में थोड़ा ऑप्शन में प्रॉब्लम है। Resting phase, depolarization phase, repolarization phase और हाइपर पोलराइज फेज। पढ़ के बताइएगा आंसर प्लीज, बढ़िया क्वेश्चन है, आंसर बताइएगा पढ़ के।
Answer is D, answer is D. तो resting phase is inactivated gate, sodium open only, sodium open only. Depolarization phase, this is both gated sodium open. ठीक है, ऐसे कर सकते हैं। करिए जरा, क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, मज़ेदार क्वेश्चन। आंसर बताइएगा, आंसर बताइएगा। हम्म, क्या आंसर होगा? सेरेब्रम, सेरेब्रम है, ये सेरेबेलम है। तो सेरेब्रम बेसिकली क्या करेगा, सेरेब्रम बेसिकली क्या करेगा कि seat for the intelligence, fourth. Cerebellum क्या करेगा, they maintain the body posture, fifth answer. इससे भी काम नहीं चल रहा है, या बी होगा या डी होगा। मिड ब्रेन का कौन सा हिस्सा है, मिड ब्रेन का कौन सा हिस्सा है, कंट्रोल विजन एंड हियरिंग, या आंसर इज डी। कितना कमाल का क्वेश्चन है, बेहतर। मोस्ट, uh, ये रिपीटेड टाइप का क्वेश्चन है तो इसे स्किप कर देते हैं। Vestibular apparatus, ampulla, crista and macula, organ of Corti, organ of Corti. Answer is first. Relate कर सकते हैं प्लीज, रिलेट करिए, रिलेट करिए। Schwann cell, spine, uh, spinal nerve cells, Nissl granules, excitable cells, excitable cells. तो स्वान सेल कहाँ होते हैं? एक्सोन के ऊपर होते हैं, है ना, माइलिन शीट के ऊपर ऐसे, पता है आपको, है ना, स्वान सेल होते हैं। तो ए का चौथा होगा, ए का चौथा होगा, कटा कटा, बी सी डी, कोई भी एक और बता दो। नीजल ग्रेन्यूल्स से काफ़ी क्वेश्चन आए हैं। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बना होता है, ठीक है। और, और नीजल ग्रेन्यूल्स के बारे में जानते हैं तो इस साइटोन का साइट मतलब साइटोप्लाज्म, जैसे ये देखो, ऐसे आपने देखा होगा ना न्यूरॉन का स्ट्रक्चर, तो इस साइटोप्लाज्म में ऐसे डॉटेड डॉटेड स्ट्रक्चर होता है साइटोन। तो सी का फर्स्ट होगा, सी का फर्स्ट होगा तो आंसर बी होगा ना, आंसर सॉरी आंसर ए होगा।
सर्वाइकल नर्व्स कितने होते हैं, थोरासिक नर्व्स कितने होते हैं, लंबर कितने होते हैं, कॉक्सियल कितने होते हैं। तो सी सेवन, सी सेवन, फिर cervical C, C seven, thoracic twelve pair, answer is B. तो cervical, cervical nerves is twelve pair. कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या यहाँ पे? कॉक्सियल तो एक होगा, ये तो ठीक है। लंबर फाइव होगा, ये भी ठीक है। सी का पहला, ठीक है, परफेक्ट, सही है। सेरेब्रम, पॉन्स, सेरेब्रल एक्वाडक्ट और स्पाइनल कॉर्ड, बताइएगा आंसर। बारह नंबर, आंसर इज थर्ड, ठीक है। ये रिपीटेड टाइप का क्वेश्चन है तो इसे छोड़ देते हैं। Cerebrum, cerebellum, hypothalamus, mid brain, बताओ। चौदह नंबर डी, रिलेट कर सकते हैं please. Thalamus, brain stem, hypothalamus, cauda quadrigemina. Cauda quadrigemina is a part of the mid brain. पंद्रह नंबर बताएंगे, आंसर इज डी। तो ये पंद्रह क्वेश्चन इसके कर लेते हैं। Last chapter that is called chemical control and integration, इसके पंद्रह क्वेश्चन करके सेशन को बाइंड अप करेंगे पाँच दस मिनट में, ठीक है। Gastric inhibitory peptide, gastrin, cholecystokinin, secretin, बताएंगे प्लीज़। हम्म, तो मुझे सिक्रेटिन बहुत अच्छे से आता है, ठीक है। तो डी का पहला होगा, they stimulate the exocrine cells of the pancreas, answer will be पहला, ठीक है। Hypothalamus, anterior pituitary, oxytocin, prolactin. Oxytocin क्या करता है? Contraction of the uterus. C का दूसरा, सी का दूसरा, सी का दूसरा, गया गया। हम्म, और एक क्वेश्चन प्रोलैक्टिन, प्रोलैक्टिन जो होता है lactation after the child birth, D का पहला, तो डी का पहला, डी का पहला answer is C, answer is C, ठीक है जी। Testis, posterior pituitary, pineal gland, pars intermedia, बताओ। अच्छा गया, अरे भाई साहब फिर से उड़ गया। तीसरा तो testis is important for the androgen, जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर होता है, ठीक है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर होता है तो करता है। हम्म, हम्म, बताइएगा। हम्म, अरे बताओ भाई, नहीं बता पाओगे? हम्म, insulin, thyroxine, cortico, corticoids and growth hormone. बताओ फोर्थ का आंसर, फोर्थ का आंसर। तो growth hormone is what? The growth hormone is related to the diabetes mellitus. Hmm, hmm, growth hormone is related to the acromegaly. गया गया। अब सी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बी भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, अब ए से आंसर देंगे आप। ए पढ़िए, आंसर बताइए। इंसुलिन क्या करेगा? इंसुलिन क्या करेगा बताइए? Insulin is diabetes mellitus, answer is C. देख रहे हैं क्वेश्चन की क्वालिटी। ये टेबल भरिए सारे लोग, ये टेबल भरिए सारे लोग, ये टेबल भरिए सारे लोग, टेबल भरिए बेटा। L H, A D H, oxytocin, oxytocin को पकड़ लो, oxytocin contraction of uterine wall muscle. C का पांचवा, सी का पांचवा, सी का पांचवा, चलो ये गया, ये गया, और कोई एक, आ, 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 कोई भी एक कर लो, बताओ क्या आप। चलो प्रोजेस्ट्रॉन कर लेते हैं। प्रोजेस्ट्रॉन क्या करता है? Prepare uterus wall for the implantation, ठीक है, डी। सिर्फ मैंने दो क्वेश्चन पढ़ा, दो क्वेश्चन पढ़ा और इसके आंसर्स डी लगा दिया। आपको घबराना नहीं है कि इतने सारे क्वेश्चन है कि आंसर क्या होगा, और सबको मैच करने लगोगे तो टाइम वेस्ट हो जाएगा, फिर तो टाइम आपको मिलेगा नहीं। बताइएगा आंसर इसका। बढ़िया क्वेश्चन है। अब आपने ट्रिक सीख लिया यार, सारे Human Physiology के आपने क्वेश्चंस कर लिया, ट्रिक सीख लिया। अब ट्रिक सीख लिया तो बताओ फटाफट आंसर, ठीक है। सिक्स का ए होगा, very good, good. L H, somatostatin, melatonin, M S H, बताइएगा आंसर, इसका आंसर बताइएगा।
सेवन का, सेवन का आंसर बी होगा। गुड, बहुत बढ़िया। Adrenaline, hypothyroid, oxytocin, oxytocin child birth के लिए जाना जाता है। सी का चौथा मैंने चलो ये कर दिया। अब आपको आंसर बताना है, एट का आंसर बताइएगा सारे लोग। राजकुमारी, कबीर, अवनी, मिशन, निखत, तानिया, योगेंद्र जोशी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एट, एट का answer B. ADH, ACTH, aldosterone, insulin, adrenaline, नौ number C, C, C. Match the following करना है। Insulin, thyroxine, cortico, corticoid hormone, growth hormone. Hmm, corticoid hormone, growth hormone, बताओ। टेन का आंसर सी। टेन का आंसर बताओ सी। मज़ा आ रहा है बेटा, एंजॉय कर रहे हो आप? सेशन अच्छा लगा? नहीं, सेशन अच्छा नहीं लगा? हम्म, नहीं लगा अच्छा, एंजॉय नहीं किया? अरे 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 क्या खोल रहा है भाई, सेशन अच्छा नहीं लगा। तो हमने सारे ऑलमोस्ट जितने भी Human Physiology के क्वेश्चंस थे, Human Physiology के जितने भी पॉसिबल क्वेश्चन थे, उस सारे क्वेश्चन को हमने बखूबी से निभाया है, पढ़ा है, सीखा है, जाना है, पहचाना है। ठीक है, पढ़ा है, सीखा है, जाना है, पहचाना है, बखूबी से सारा चीज़ किया है। तो बस जान फूकने की तैयारी करो और सेशन को ख़त्म होने के बाद, सेशन को ख़त्म होने के बाद आप सबको लाइक भी करना है। लाइक नहीं करोगे तो काम कैसे चलेगा, ठीक है, लाइक नहीं करोगे तो काम कैसे चलेगा। कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे, अ, वो करिए ज़रा, अ, मैसेज करिए, और मैसेज करके मुझे पूछ सकते हैं, मैं लाइव आपको डाउट कराऊंगा। मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, मैसेज कर सकते हैं, तो मैसेज कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज़ मुझे मैसेज करिए, मैं आपको देख मतलब आपके मैसेज का आंसर दे, देने की कोशिश करूँगा, है ना, मैसेज के आंसर देने की कोशिश करूँगा, मुझे आप मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और ये सेशन जब कंप्लीट होगा ना, जब ये सेशन कंप्लीट होगा तो आपको जो है, आ, आ, इसके कमेंट में आके पूरा अच्छे तरीके से करना है, ठीक है। <clears throat> हाँ, बच्चे का मैसेज आता है कि आ, मैं बहुत ही एवरेज स्टूडेंट हूँ और मुझे पता नहीं मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो क्या एवरेज स्टूडेंट का सिलेक्शन हो सकता है? क्या एवरेज स्टूडेंट का सिलेक्शन हो सकता है? ये मैसेज मेरे पास बहुत बार आते हैं। तो देखिए, एवरेज बच्चे का सिलेक्शन 101% हो सकता है। मैं भी एक एवरेज स्टूडेंट रहा हूँ और अभी भी मैं एवरेज स्टूडेंट ही हूँ। And I secure rank 52 and I got selected in MMC, जो देश का बहुत बेहतरीन मेडिकल कॉलेज है, वहाँ पे मैं सेलेक्ट हो चुका हूँ। सेलेक्ट होके एमबीबीएस मैंने कंप्लीट कर लिया है। तो एक एवरेज स्टूडेंट भी डॉक्टर बन सकता है, वो टॉप कर सकता है। इसके लिए तीन चार चीज़ों को बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना पड़ेगा। पहला कि आपके पास रिसोर्सेज कैसे हैं, आपके पास कंटेंट कैसा है, आपको कौन गाइड कर रहा है, कब क्या कैसे क्या पढ़ें, ये आपको आना चाहिए। ये चार पांच चीज़ों का अगर अनुभव है और नॉलेज है तो आप एवरेज से भी टॉप कर सकते हैं। आइए बारी बारी से इनके बारे में जल्दी से मैं एलेबोरेट कर देता हूँ। तो आपके पास रिसोर्सेज में आपको आना चाहिए कि आपको ये 101% पता है कि NCERT बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो आपको NCERT ओरिएंटेड चीज़ों को करना पड़ेगा। और NCERT बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करेंगे? हर दिन मैं अनअकैडमी पे 8 बजे लाइव पोल सिस्टम कराता हूँ। पूरा का पूरा क्वेश्चन NCERT बेस्ड रहता है, उसमें आपको आना है। अगर उसमें आप आ गए तो आपके रियलाइज़ होगा कि यस, यही क्वेश्चन होते हैं जो NEET में पूछे जा सकते हैं। दूसरा कि आपको एक अच्छा गाइडेंस की ज़रूरत है। कहते हैं ना कि जो सफल व्यक्ति होते हैं, सफल व्यक्ति हुए हैं, उनका जब आप अनुसरण करोगे, उनके उनको फॉलो करोगे तो आप भी सफल हो जाओगे। अगर आपको आईएएस बनना है तो आपको ये पता लगाना, लगाना पड़ेगा कि कौन आईएएस बना है, उनसे आप संपर्क करिए, उनसे पूछिए कि आपने कैसे किया है, वो आपको बताएंगे तो आप बहुत ही आसानी से आईएएस बन सकते हैं। तो ऐसे ही है कि जो डॉक्टर।